नमस्कार प्यारे दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप? I hope बहुत ही बढ़िया चल रहा है रक्षाबंधन का त्योहार और आपने भी मना लिया है। और भैया प्यारी प्यारी आपकी कलाइयों पर राखियां बंध चुकी हैं, आपकी बहनों ने आपको राखियां बांध ही दी हैं और आपने भी शपथ ले ली है कि अपनी बहन की पूरी पूरी रक्षा करेंगे और जो भी जिंदगी भर कमाएंगे उसमें सबसे पहले जाके अपनी बहन को कुछ हिस्सा दे देंगे। ये शपथ लिए कि नहीं? हाँ, तो जितने लड़के हैं भैया वो बड़े चतुर होते हैं, ये शपथ नहीं लेते, बाकी की सारी शपथ ले लेते हैं। So wish you all a very very happy Rakshabandhan. I hope you are having a great day. लेकिन पढ़ाई तो जारी रहनी चाहिए, पढ़ाई में कोई कमी नहीं होनी चाहिए। तो आज हम फिर से अगली क्लास लेकर हाजिर हैं प्यारे दोस्तों, बहुत प्यारी क्लास होगी। अमरीश चंचल जी आप तो गायब ही हो गए थे, सर कह रहे हैं। कहाँ गायब हुए थे हम? अभी फ्राइडे को तुम्हारी क्लास ली थी हमने, फ्राइडे की क्लास हुई थी, बस सैटरडे की मेरी एक क्लास नहीं हो पाई थी, बाकी अदरवाइज तो हम यहाँ हैं। और अब यहाँ पूरे हफ्ते पांच क्लासेस अगली होंगी। और न केवल वो, मेरे पास आपके लिए कुछ अच्छी खबर भी है प्यारे दोस्तों। तो आज हम science and technology पढ़ने वाले हैं प्यारे दोस्तों। अच्छी खबर यह है कि मेरी free special classes Unacademy portal पर आ रही हैं। हर संडे सुबह ये फ्री क्लासेस होंगी। उम्मीद करता हूं कि आप सभी मेरे साथ पूरे जोश के साथ जुड़ेंगे। यस और नो, जुड़ेंगे या नहीं जरा कंफर्म कीजिए। मेरे साथ आप सभी जुड़ेंगे पूरे जोश के साथ हर संडे सुबह, जरा कंफर्म कर दो एक बार। तो सर शेड्यूल तो बता दीजिए, जुड़ेंगे कैसे? ये शेड्यूल हम आपको कल या परसों पूरी तरह से बता देंगे कि एग्जैक्टली हमारी ये फ्री स्पेशल क्लासेस का नया शेड्यूल क्या होने वाला है, यह आपको हम बता देंगे। नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी को, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी को, बहुत बहुत स्वागत है। प्रतीक जी ने हमारे चित्र भी देख लिए जो हमने सोशल मीडिया पे डाले थे। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। तो प्यारे दोस्तों, धवल बोलते हैं सर दो घंटे की स्पेशल क्लासेस रखी है। स्पेशल क्लासेस दो घंटे की, वेल एक एक घंटे की अभी प्लान है प्यारे, प्यारे दोस्तों। संडे सुबह साढ़े सात बजे से शुरू होंगी ये स्पेशल क्लासेस। अगस्त के सारे संडेज को मैं स्पेशल क्लासेस लूंगा और दो क्लासेस होंगी या तीन होंगी। ये सारा शेड्यूल कल या परसों में प्रॉपर शेड्यूल आपको दे दूंगा और आप तुरंत सारी क्लासेस में एनरोल कर लीजिएगा, ठीक है। तो पिछली बार जैसे सैकड़ों सैकड़ों बच्चे आके हमारी क्लासेस अटेंड किए थे, मैं बहुत सारे टॉपिक्स पे लेता हूं, मैं इकोनॉमी पर भी लेता हूं, science and tech पर भी ले लेता हूं, उसके अलावा ज्योग्राफी भी। बहुत मजा आता है, बच्चे सुबह आते हैं, बहुत प्यारी क्लासेस होती हैं। तो मैंने सोचा आज भैया अगस्त का महीना है, इतना पावन त्योहार है आज, तो आज के दिन ही ये पावन घोषणा भी कर दी जाए। तो चलो कमेंट हेड में लिखो Sandeep Sir जिंदाबाद लिखो।
लिखोगे तो हम क्लासेस लाएंगे, नहीं तो हम क्लासेस नहीं लाएंगे भैया। तो चलिए अब मैं आपको कल इसका शेड्यूल पूरा दे दूंगा दोस्तों। science and technology में ये हमारा syllabus है, फुल स्पीड में क्लासेस चल रही हैं। आज 37 क्लास आ गई है। ये 36 क्लासेस मैंने आपके साथ अभी तक कंडक्ट कर ली हैं। बहुत गहराई से सारी चीजें पढ़ा रहा हूं, quizzes करवा रहा हूं। इसके अलावा 50 सेशन का मेरा कोर्स मेरे पोर्टल पर अनअकैडमी की मेरी प्रोफाइल पर अवेलेबल है। तो जो बच्चे पूछ रहे हैं कि सर अनअकैडमी पर आपकी प्रोफाइल कहाँ है, वो प्रोफाइल कहाँ ढूंढें, तो वो आपको हम दिखा देते हैं अभी लाइव में, क्या दिक्कत है। ये मेरी प्रोफाइल है, तो आप अनअकैडमी पे जाएंगे तो ये ऊपर आपको प्रोफाइल मिल जाएगी, Unacademy dot com forward slash at the rate Sandeep underscore Manudhane. तो यहाँ आपको मेरी प्रोफाइल मिलेगी, इसमें नीचे सारे आपको कोर्सेज दिख जाएंगे। ये सारे नीचे प्यारे दोस्तों कोर्सेस हैं जो अभी तक हो चुके हैं। अब जैसे ये कोर्स है, ये 50 सेशन का साइंस टेक का कोर्स ऑलरेडी हो गया है, तो आप एनरोल करोगे मेरे कोड के साथ तो ये सब आपको एक्सेसिबल हो जाएगा। तो हम syllabus पूरा कराएंगे। इकोनॉमी क्रैकर्स मेरे 13 हो चुके हैं अभी तक, इस हफ्ते में 14 और 15 कवर करूंगा। ये सब डायरेक्टली एग्जाम ओरिएंटेड टॉपिक्स हैं, ध्यान रखिएगा। आइए इस हफ्ते का शेड्यूल देख लें। आज है 3 अगस्त, Indigenous Technologies 1 कराऊंगा, बहुत मजा आएगा। भारत में क्या-क्या टेक्नोलॉजीज लेटेस्ट डेवलप हुई हैं, अब 2 सेशन हम इस पे लेंगे। तो क्यों लेंगे इसके ऊपर? क्योंकि आप syllabus अगर देखेंगे प्यारे दोस्तों, इंडिजिनाइजेशन ऑफ टेक्नोलॉजी आपको देशज रूप से प्रौद्योगिकी यानी स्वदेशी प्रौद्योगिकी एंड डेवलपिंग न्यू टेक्नोलॉजी और नई प्रौद्योगिकी का विकास, तो मैं इसलिए ये syllabus में लूंगा। याद रखिएगा पूरा जो प्लानिंग है ना कोर्स का, उसमें एक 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 पीस syllabus का उठा उठा के हम पढ़ा रहे हैं। फिर आगे अभी एस एन टी के करंट अफेयर्स भी पढ़ाएंगे। अभी तो बहुत महीनों तक आपको बहुत इनपुट्स हम देंगे और ये आपको पूरे एग्जाम में, पूरे syllabus में सब जगह मददगार सिद्ध होगा। आप बस ईमानदारी से कीजिए। कल मंगलवार 4 अगस्त को मैं लूंगा इसी का दूसरा हिस्सा। बुधवार 5 अगस्त को मैं लेने वाला हूं डिफेंस टेक्नोलॉजीज, सुरक्षा रक्षा से संबंधित। और गुरुवार और शुक्रवार को लूंगा इकोनॉमी क्रैकर 14 और 15। ये इस हफ्ते की 5 मेरी कमिटेड क्लासेस हैं, इसके अलावा कुछ हुआ तो बता दूंगा। और संडे को हम स्पेशल क्लास के लिए मिल ही रहे हैं। तो मजा आया भैया शेड्यूल देखकर, यस और नो। लेकिन आप सभी से हमें बहुत सारा प्यार चाहिए हमारी प्रोफाइल पर, और हमारा कोड है एस एम सर टेन। एक बार सभी बच्चे जरा कमेंट में मेरा कोड लिख दो, S M sir ten, S M sir ten, S M sir ten. ये वो कोड है जो आपको अनअकैडमी प्लस पे लगाना है जब भी आप पेड सब्सक्रिप्शन लेंगे। S M S I R one zero, तो आपको 10% बेनिफिट मिलता है और आप मेरे साथ जुड़ जाते हो, ये काउंट हो जाता है, तो हमारे लिए बहुत जरूरी होता है अनअकैडमी में। तो आपका ये प्यार और समर्थन हमें मिले, इसकी हमें बहुत बहुत आकांक्षा है। Thank you so much. मिल ही रहा है लेकिन थोड़ा और बढ़ जाए तो आनंद परमानंद की स्थिति आ जाएगी हमारी भी, यस और नो। तो प्यारे दोस्तों अब हम शुरू करते हैं, फटाफट आपको टेक्निकल चीजें पढ़ाएंगे, बहुत मजा आएगा। और अब शुरू करते हैं प्यारे दोस्तों, किस प्रकार से भारत में Indigenous Technology आएंगी। सत्कृत पाठक कहते हैं सर पीडीएफ तो बता दो। देखो एक बात मैं आपको बता दूं, हिंदुस्तान का युवा जो है, आप पीडीएफ के नाम पे इससे कुछ भी करा सकते हो। आप इसको बोलो तो ये हिंद महासागर तैर के जाना है, उसके एंड में पचास पीडीएफ रखें, वो झपाक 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 तैर के निकल जाएगा भाई साहब। आप उसको बोलो कंचनजंगा की चोटी को छू कर आ, वहां तिरंगा लहरा क्या, तेरे को साठ पीडीएफ मिलेंगे, वो धड़ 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 चढ़ जाएगा। पीडीएफ के लिए कुछ भी करा लो। तो भैया हम बैठे ही हैं सेवा, जानते हैं, अच्छे से यूज करें। गॉड ब्लेस यू बेटा। और ये बची हुई लिंक से यूज करो। शुरू करते हैं Indigenous Technologies वन, स्वदेशी तकनीकें एक। सबसे पहला, आज मैं चार तकनीकों पर बात करूंगा, अच्छी स्पीड के साथ हम चलेंगे प्यारे दोस्तों। और शुरू में ही आपको बता दूं, टेक्निकल है, आराम से पॉइंट बाय पॉइंट समझाऊंगा, थोड़े खुले दिमाग से समझना, कुछ कुछ चीजें बहुत जटिल भी हैं, हमको सरल कर देंगे। आज हम जो कुछ भी पढ़ेंगे इसके ऊपर की Menti Quiz हम कल की क्लास में कंडक्ट करेंगे। कल जो हम लेने वाले Indigenous Technologies टू, ये दोनों को हम मिक्स कर देंगे और इसके ऊपर हम एक पंद्रह क्वेश्चन का कंबाइंड क्विज कल बनाएंगे। आज की क्लास और कल की क्लास पर कंबाइंड Menti Quiz कल होगा क्लास के अंत में पंद्रह क्वेश्चंस का। तैयारी रखना, फुल पेस में कल करेंगे। Atomic clocks by ISRO, CSIR NPL. कोई मुझे बता सकता है सीएसआईआर एनपीएल का फुल फॉर्म? सबसे पहले तो मुझे आप सीएसआईआर एनपीएल का फुल फॉर्म जरा लपक के बता दो गुरु। इसरो का तो खैर तुम्हें पता ही है, लेकिन सीएसआईआर एनपीएल का कौन बताएगा? हिंदी इंग्लिश में दोनों में मैं दे रहा हूं आपको। सत्कृत पाठक पूछ रहे हैं सर मेंटी। सत्कृत जी, जब हमारे स्टूडेंट्स यहां, मैं समझा देता हूं मेंटी का कॉन्सेप्ट। सत्कृत जी, जब हमारे स्टूडेंट्स यहां अनअकैडमी पे जुड़ते हैं हमारे साथ, तो उनमें से कई टीचर के साथ काफी भावनात्मक रूप से जुड़ जाते हैं, तो उसको हम कहते हैं सेंटी। तो अब ऐसे सारे जितने लोग सेंटी हो जाते हैं, इनके लिए क्विज पोर्टल हमने बनाया, इसलिए उसका नाम हमने रख दिया मेंटी, क्योंकि मेंटली एजाइल प्लस सेंटिमेंटल यानी मेंटी। तो मेंटी डॉट कॉम उसका उद्गम ऐसे हुआ है ना, बाकी वो कल हम बताएंगे आपको। बाकी के बच्चे सब समझ ही गए, समझदार बच्चे बैठे हैं यहाँ। सीएसआईआर एनपीएल का फुल फॉर्म जल्दी से बताओ, तो उसके बाद हम आपको फटाफट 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 बताएंगे कि भैया ये एटॉमिक क्लॉक की क्या कहानी है। एनपीएल का फुल फॉर्म कौन बताएगा, जल्दी से बता दो एनपीएल का फुल फॉर्म। उसके बाद हम चलेंगे तुरंत ही सीएसआईआर एनपीएल एक बार जैसे ही हुआ तो हम इसके बाद आने वाले हैं एटॉमिक क्लॉक में अंदर होता क्या है, चलती क्या है। इनफैक्ट कोई भी घड़ी कैसे चलती है ये भी आपको बताएंगे बहुत अच्छे से। कहीं ये कोई नेशनल फिजिकल लेबोरेटरीज तो नहीं है, कुछ और तो नहीं है। गायत्री चौरसिया कह रही हैं hello sir. Hello Gayatri ji, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
आज बड़ा पावन पर्व है, आपको शुभकामनाएं। सोनू वाल्मीकि जी को हंसी आ गई, बोले सर ऐसा सेंटी वेंटी कुछ नहीं होता है सर, क्या बात कर रहे हो सर आप, ऐसा नहीं होता है सर। अरे ऐसे ही होता है यार, क्या बात कर रहे हो। तो प्यारे दोस्तों अब शुरू करते हैं atomic clock by ISRO CSIR। शांति से समझना, तकनीकी है लेकिन आपको बहुत मजा आएगा। और ये हमारा इसरो का IRNSS है जो कि रीजनल सिस्टम है। चाइना ने ग्लोबल सिस्टम शुरू कर दिया बेडू के नाम से। तो बेडू जो है वो अमेरिका के जीपीएस को रिप्लेस करने में सक्षम है। ये हमारा रीजनल बहुत ही तगड़ा सिस्टम, ये हमारे IRNSS के सैटेलाइट, ये पोलर व्यू है और ये इक्वेटोरियल व्यू है, ये जियोसिंक्रोनस और जियो स्टेशनरी पूरा पढ़ा चुका हूं पहले। तो ये सब हम आज पढ़ने वाले हैं। एटॉमिक क्लॉक के फंडामेंटल्स, कैसे चलती है, क्या होता है, तकनीकी है जैसे मैंने कहा, पूरे जोश में पढ़िएगा, फिर उसके बाद ब्रह्मोस पे चलेंगे। आनंद परमानंद। प्यारे दोस्तों, एक एटॉमिक क्लॉक, परमाणु घड़ी, इसरो ने CSIR NPL के साथ मिलकर, ओरिजिनल काम CSIR NPL का, इसलिए मैंने हेडलाइन में दे दिया नाम, जब से बनाई है। तो इसरो दुनिया की उन कुछ स्पेस एजेंसीज में शामिल हो गया है साथियों जो अब एटॉमिक क्लॉक पर काम कर रहा है। एटॉमिक क्लॉक उसको लिया जाता है, उसको कहा जाता है और इसलिए लिया जाता है कि बहुत जहां एक्यूरेसी की जरूरत होती है, आपने सैटेलाइट ऊपर छोड़ा और वो पोजिशनिंग सैटेलाइट है। मैंने आपको जीपीएस पूरा पढ़ाया था, याद है ना, हमने जीपीएस और सैटेलाइट 5 लेक्चर डाले और क्या गहराई में जाके पढ़ा, कितना मजा आया। सैटेलाइट टेक्नोलॉजी क्या शानदार है। हमने सैटेलाइट टेक्नोलॉजी भी पढ़ी, बायोटेक्नोलॉजी भी पढ़ी, नैनो टेक्नोलॉजी भी पढ़ी, क्वांटम भी पढ़ ली, क्या क्या पढ़ा है तुम्हारे साथ, मेरा भी इतना नॉलेज बढ़ा है कि पूछो मत। तो ऐसे ही अच्छे बच्चे जुड़ते हैं तो मजा आता है। अब वो सैटेलाइट से पोजिशनिंग हो रही है, टाइम और position X Y Z T, इससे कोई भी पोजीशन लोकेट हो जाती है, 4 पैरामीटर लगते हैं क्योंकि स्फीयर है ना, 3 से काम होता नहीं है उसमें। अब ऐसे में आपको एक्यूरेसी की जरूरत बहुत पड़ती है। जरा सा भी मिली या माइक्रो सेकंड से ऊपर नीचे हो जाए तो भैया बहुत गड़बड़ हो सकती है। इसलिए आपको धीरे धीरे ऐसी क्लॉक्स बनानी पड़ती हैं कि जो सैकड़ों सालों में बिल्कुल माइनर फर्क दे, उससे आप इंटरनेशनल सिस्टम्स को बहुत कॉन्फिडेंस से चला सकते हैं। एटॉमिक क्लॉक बेसिकली इसलिए बनी। आपको समझ में आया ना प्रिसीजन की जरूरत क्या होती है, यस और नो? सबसे पहले तो ये बता दो। और आज ऐसा लग रहा है कि हमारे स्टूडेंट थोड़े से ठंडे बैठे हुए हैं, तो भैया अब हम एक पोल ले रहे हैं आप सभी का, जल्दी से बताइए आज रक्षाबंधन के त्योहार पे आपने राखी बंधवा ली कि नहीं, और अगर बंधवाई तो भैया अपनी बहन को आपने तोहफे में क्या दिया ये बताओ। अरे नारियल तो बहन की तरफ से आपको मिला होगा, ये बताइए आपने अपनी बहन को क्या दिया, पैसे दिए, तोहफा दिया, किताबें दी, मिठाई दी, क्या दिया? ढेर सारा प्यार, सुरक्षा की गारंटी। वैसे आज की नारी को किसी की गारंटी की जरूरत नहीं है। तो आपने क्या दिया और आप किस शहर के हैं भारत के, ये भी हमें फटाफट 5 सेकंड में बता दीजिए, जरा जोश आ जाए सब में। तो भैया इसरो उन चंद स्पेस ऑर्गेनाइजेशंस में से हो गया जिनके पास ये अत्याधुनिक तकनीक है। नासा इस पे बहुत पहले से काम कर चुका है, deep space atomic clock. Deep space यानी गहरे अंतरिक्ष की एटॉमिक क्लॉक, क्योंकि वो जब आपके वहां पर हबल जैसे और वेब जैसे स्पेस टेलीस्कोप होते हैं जिनको बहुत ज्यादा प्रिसीजन की जरूरत होती है, तो राकेश कुमार रवि बहुत ही चतुर व्यक्ति हैं, बोलते हैं बहुत सारा प्यार दे दिया सर हमने, तो बच गए बेटा, तुमने एक सौ एक रुपए भी नहीं दिए, बहुत नालायक आदमी है यार तुम, ऐसा नहीं चलेगा। हाँ तो प्यारे दोस्तों, नासा का डीप स्पेस एटॉमिक क्लॉक एक बड़ा उच्च मानक है। इसरो की एटॉमिक क्लॉक को सारे नेविगेशन सैटेलाइट में होगा ताकि प्रिसाइज लोकेशन डेटा मिले। वर्तमान में इसरो जो है यूरोपियन एरोस्पेस मैन्युफैक्चरर एस्ट्रियम से आयात करता रहा, लेकिन धीरे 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 इसका देशजकरण या स्वदेशीकरण हम कर रहे हैं, जो बहुत जरूरी है। देखिए एक बात समझ लीजिए, Indigenous Technologies, अब भारत सरकार ने कहा चाइनीज ऐप बैन कर दो, हालांकि आईपीएल वाले बोल रहे हैं कि हम तो चाइनीज लोगों की स्पॉन्सरशिप लेके आईपीएल चलाएंगे, बड़ा अजीब डिसीजन है, पता नहीं, मैं समझ नहीं पा रहा हूं। हमारे सैनिकों की शहादत हो रही, इधर आईपीएल वाले बोल रहे हैं चाइनीज स्पॉन्सर्स को हम नहीं छोड़ेंगे। आप आईपीएल वाले बोल रहे हैं तो कुछ सोच समझ के बोल रहे होंगे, हमें वो समझ नहीं है। लेकिन सरकार ने जो चाइनीज ऐप बैन किए, तो अब हम इंडिजिनाइजेशन की तरफ बढ़ रहे हैं। हमें अब खुद की ऐसी टेक्नोलॉजीज बनानी पड़ेंगी कि खुद के मार्केट हमारे हाथ में रहें और हम चाइना और अमेरिका के मार्केट्स को कैप्चर करें। हमारा अल्टीमेट गोल वो होना चाहिए। सिर्फ इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन हमारा गोल नहीं हो सकता, हमारा गोल होना चाहिए दुनिया के मार्केट। मैं सिर्फ बता रहा हूं कि इंडिजिनाइजेशन ऑफ टेक्निक का क्या मतलब होता है। तो हम पहले ये सब एटॉमिक क्लॉक आयात करते थे, फिर धीरे धीरे हमारे ही संस्थानों ने इसको बनाना शुरू किया। I R N S S, Indian regional navigational satellite system one I, ये उस सैटेलाइट का नंबर है और I R N S S को ही हमने नाविक नाम दिया है। नाविक का मतलब होता है नेविगेशन बाय इंडियन कॉन्स्टेलेशन, आपको पता ही है। ये इसरो का कहना है navigation by Indian constellation. Yes और नो, सबको पता है कि नहीं? तो एक बार कमेंट थ्रेड में जरा फटाफट लिख दो भैया, नेविगेशन बाय इंडियन कॉन्स्टेलेशन। सभी बच्चे जरा फटाफट कमेंट थ्रेड में एक बार लिख दीजिए I R N S S is equal to NavIC, और नाविक का मतलब है नेविगेशन बाय इंडियन कॉन्स्टेलेशन। एकदम बेसिक्स आसान वाले क्वेश्चंस हैं, लेकिन आपको मालूम होना चाहिए। अब ये I R N S S one I जो है वो ये रहा, जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट में घूम रहा है, भूसमकालिक, ये हमने आपको बताया है। भूस्थिर ऑर्बिट इक्वेटर प्लेन के साथ में चलती है और भू सिंक्रोनस इक्वेटर से थोड़ी सी टिल्टेड होती है, लेकिन उसके रोटेशन का टाइम पृथ्वी के बराबर होता है, छत्तीस हजार किलोमीटर की हाइट पे होती है। ये हम पहले पढ़ चुके हैं। अब उसको तो फिर से पढ़ेंगे नहीं, लेकिन आपको फिर से ये दिखा रहे हैं हम I R N S S one B, one C, one E, one F, one G, one I, ये सबकी रोटेशन देखिए। तो पृथ्वी के ऊपर इसके तीन तो जियो स्टेशनरी बिंदु बनते हैं दोस्तों, ये आपको बताया था, और दो उसमें आठ के आकार के जियो सिंक्रोनस आकार बनते हैं। स्पेस टेक्नोलॉजी वाली मेरी प्लेलिस्ट में लेक्चर है, वो देख लेना जिसको डाउट हो। और अगर आप उत्तरी ध्रुव के ऊपर से जाके देखेंगे या दक्षिणी ध्रुव से, तो आपके जो सैटेलाइट से I R N S S को वो ऐसे दिखाई देते हैं। समझ में आ गया? इसमें से जो तीन है जियो से स्टेशनरी है और चार जो है वो आठ का आकार बनाने वाले जियो सिंक्रोनस हैं। अब ये क्या है I R N S S में जो हमने लगा रखा है नेविगेशन पेलोड में, इसमें प्यारे दोस्तों आप जानते ही हैं पोजीशन, वेलोसिटी, टाइम तीनों के लिए यह सैटेलाइट मदद करता है। एल फाइव बैंड और एस बैंड में टेलीकम्युनिकेशन में मदद करता है। रूबिडियम एटॉमिक क्लॉक्स इसके साथ भेजी गई थी, रूबिडियन परमाणु घड़ियां। ये बताने के लिए इतनी लंबी कहानी मुझे बताना मेरी मजबूरी थी, इसलिए मैं स्टेप बाय स्टेप आपको लेकर यहां तक आया। रूबिडियम एटॉमिक क्लॉक्स इसके साथ में गई हैं तो प्रिसीजन बहुत ज्यादा बढ़ गया। मुझे आपको यह भी बताना है कि ये क्लॉक्स चलती कैसे हैं, अभी मैं बताऊंगा, दो मिनट में आ रहे हैं हम उसके ऊपर। आपको बेसिक पूरा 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 आपको धीरे धीरे बताते चलेंगे। अब ये रूबिडियम एटॉमिक क्लॉक जो है दोस्तों C S I R N P L की, इसमें बाकी का तो सब कम्युनिकेशन का है ही, लेकिन ये क्लॉक आने से प्रिसीजन बढ़ जाएगा। तो ये नेविगेशन देख लीजिए एक बार फिर से, रिवीजन हो गया स्पेस टेक्नोलॉजी का थोड़ा सा, वो मेरा मेन आज का एजेंडा वैसे नहीं है। डेवलपमेंट ऑफ स्वदेशी रूबिडियम बल्ब एंड सेल, तो ये जो है हमारा सी एस आई आर का एनपीएल जो है ना, मैंने पहले ही आपको बताया, council for scientific and industrial research, इसकी सैकड़ों लेबोरेटरीज भारत में काम करती हैं, इसका हजारों करोड़ का बजट होता है वार्षिक, सरकार आर एन डी पे काफी खर्च करती है। हालांकि भारत में हम विज्ञान और प्रौद्योगिकी पे टोटल जितना खर्च करते हैं वो काफी कम है, हमें बढ़ाना पड़ेगा। इसका जो फिजिकल लेबोरेटरी है उसने पूरा पूरा एक तकनीक बनाई और इसरो को ट्रांसफर कर दी। ये वो तकनीक का चित्र आपके सामने है। पहले इसका मॉडल बना और उसके बाद space application satellite application centre पे उसको इंटीग्रेट करने से पहले रिफाइन किया गया और अब रूबिडियम बल्ब और सेल्स का फर्दर डेवलपमेंट चालू है। अभी तक हम इसके बहुत सारे हिस्से यूरोप से आयात करते थे, धीरे धीरे C S I R N P L पूरी की पूरी रूबिडियम एटॉमिक क्लॉक का स्वदेशीकरण कर रहा है। तो इस पे सवाल बनेंगे, तैयारी रखिएगा, ये पूरा आपको इसीलिए बता रहे हैं। अब आपसे कोई ये पूछ सकता है कि आखिर ये घड़ियां होती क्या हैं, एटॉमिक क्लॉक चलती कैसे है, तो क्या आप सीखना चाहेंगे कि अल्टीमेटली एक पेंडुलम वाली घड़ी, एक डिजिटल घड़ी और एक एटॉमिक घड़ी में अंतर क्या है? सीखना चाहेंगे? आइए सीख लेते हैं दो मिनट में। पेंडुलम घड़ी नीचे हिंदी में भी है बेटा, उसमें जो रेजोनेटर होता है ना, जो दोलन होता है, वो पेंडुलम है, आपको पता ही है, वो हिलता है, left to right, left to right, left to right हिलना उसका काम है। इस तरह से वो हिलता है और वापस अपनी पोजीशन पर आ जाता है, यहां पर वो ऊपर फिक्स रहता है। And gears in the clock keep track of time by counting the resonations. कितनी बार पेंडुलम आगे पीछे आगे पीछे आगे पीछे झूला, उस पे से घड़ी के अंदर लगे हुए गियर समय का कैलकुलेशन कर लेते हैं। समझ में आ गया? नॉर्मल फ्रीक्वेंसी क्या होती है बेटा पेंडुलम के घूमने की? वन स्विंग पर सेकेंड, प्रति सेकेंड एक स्विंग की आवृत्ति पर प्रतिध्वनित होता है। उसके साथ गियर सेट हैं और एक बार ये फिक्स हो गया तो आगे सेकंड का कांटा भी फिक्स हो गया, मिनट भी फिक्स हो गया, घंटे का कांटा भी फिक्स हो गया। बेसिक कि भाई एक पेंडुलम इतनी देर में जाएगा। अब अगर वो पेंडुलम एयर फ्रिक्शन से थोड़ा ढीला हो गया उसके गियर में थोड़ा फ्रिक्शन आ गया, हीट जनरेट हो गई, फास्ट हो गया, स्लो हो गया, तो प्रिसीजन नहीं आ पाता है। एटॉमिक क्लॉक्स इन सारी चीजों के परे होती है, क्योंकि वो एटम्स के वाइब्रेशंस पे चलती है और एटम का वाइब्रेशन जो है वो यूनिवर्स में फिक्स है। वो जब से ब्रह्मांड बना तब से वो कुछ चीजें फिजिकल कॉन्स्टेंट्स हैं, उसको इंसान बदल नहीं सकता है। इस वजह से वो ज्यादा रिलायबल हो जाती हैं। बात समझ में आ रही है आप सभी को? अच्छे से क्लियर हो रहा है मेरे प्यारे दोस्तों? अब अगर आप इसको देखेंगे, डिजिटल क्लॉक में क्या हुआ, एक क्रांति हुई। हम इस तरह की पेंडुलम से डिजिटल पर आ गए कुछ सालों पहले। उसमें या तो अमेरिका में 60 साइकिल्स पर सेकंड की पावर क्लॉक होती है ऑल्टरनेटिंग करंट में, भारत में 50 साइकिल पे चलता है, अमेरिका में 60। या तो उसको ले लो और उस पे से टाइम कैलकुलेट कर लो, या जो अंदर क्वार्ट्स के क्रिस्टल डाले जाते हैं उसको रेजोनेटर बना लें और उसको डिजिटल काउंटर से जोड़ लें। इसका मतलब या तो वो 60 सेकंड की ऑल्टरनेटिंग करंट की फ्रीक्वेंसी या भारत में 50 फ्रीक्वेंसी पर सेकंड वाला जो होता है साइकिल्स, और या क्वार्ट्ज क्रिस्टल का रेजोनेट, उसको जोड़ लो तो उस पर से घड़ी बन जाती है। एटॉमिक क्लॉक इनसे अलग है। एटॉमिक क्लॉक बेसिक एटम्स की फ्रीक्वेंसी को रेजोनेटर बनाती है। रेजोनेटर शब्द आप याद रख लीजिएगा, बहुत जरूरी है। अनुनादक रेजोनेटर। सीजियम 133 का जो एटम होता है ना, सीजियम 133 का, वो एक सेकंड में इतनी बार रेजोनेट करता है दोस्तों। ये नंबर देखो आप, 919 करोड़ 26 लाख इकतीस हजार सात सौ सत्तर बार। सीजियम 133 का एटम एक सेकंड में 919 करोड़ बार ऑसिलेट करता है। अब उसमें थोड़ा बहुत ऊपर नीचे भी हो जाए तो क्या एक्यूरेसी को फर्क पड़ना है, इसलिए एटॉमिक क्लॉक पे जाया जाता है। और ये सब विज्ञान ने मेजर कर लिया है। समझ में आया आपको? इसलिए एटॉमिक क्लॉक्स ऑलमोस्ट परफेक्ट होती हैं। ये हमने थोड़ा डिटेल में भी आगे बताया है, ये आप आराम से पढ़ सकते हैं कि किस प्रकार से एटम्स के अंदर काम होता है और इन सबको विज्ञान ने जोड़ने का तरीका ढूंढ लिया है। अलग-अलग ऑर्बिट्स के बीच के डिफरेंस पे से काम होता है। Frequency refers to the number of waves that pass a particular point in space in a given unit of time. Waves को काउंट करके हम टाइम को मेजर करते हैं और उस पे से एटॉमिक क्लॉक में frequency of quartz oscillator is transformed into a frequency that is applied to a collection of atoms, और ऐसा करके एटॉमिक क्लॉक चलती है। एक बेसिक आपको ज्ञान होना चाहिए, इसलिए हमने आपको बताया। सारे एटम्स को वैक्यूम चैम्बर में रखा जाता है और इनमें से कुछ में एटम्स वैक्यूम चैम्बर वॉल के साथ भी इंटरैक्ट करते हैं। ये सीजियम अवन है, इसमें सीजियम एटम है जिनको गर्म किया जा रहा है, फिर मैग्नेट्स लगे, फिर माइक्रोवेव कैविटी है, फिर डिटेक्टर है, और ये सब एक डिजिटल डिस्प्ले के साथ लिंक हो जाता है।
अब सेकंड को कैसे डिफाइन किया गया है? आप जानते हैं स्टैंडर्ड इंटरनेशनल सिस्टम में मीटर, सेकंड, किलोग्राम, टेम्परेचर में सेल्सियस, पूरी पूरी सात यूनिट्स डिफाइंड है। सेकंड को डिफाइन किया गया है as the duration of 919 crore cycles of radiation which is the transition between two energy levels of the ground state of caesium 133 atom. Caesium 133 atom के ग्राउंड स्टेज की टू ऑर्बिट्स के बीच में जो चेंज होता है वो पर सेकंड में कितने ऑसिलेशन देता है, वो सेकंड की डेफिनेशन है। समझ में आया? और caesium atom at rest at a temperature of absolute zero, तो ये आर्टिफिशियल एब्सोल्यूट जीरो का आपने बनाया और उसको मेजर किया। मतलब ये इतना ज्यादा एक्यूरेट है कि अब इसमें आप कहीं भी कुछ मिस नहीं कर सकते हो और आप दुनिया भर के सिस्टम्स को इसके साथ लिंक कर सकते हो। काफी तकनीकी है, लेकिन आपको बेसिक लेवल पे जो मालूम होना चाहिए वो मैंने बता दिया है। डिटेल इसमें कंटेंट हमने दिया ही है, ये पूरा पढ़ लेना, पीडीएफ डाउनलोड करके बारीकी से दो बार पढ़ोगे चीजें समझ में आ जाएगी। मूल बात यह है कि सीजियम की आपने रेजोनेटिंग फ्रीक्वेंसी यूज कर ली, दैट इज इट. समझ में आ गया? कमलकांत नायक जी, यहीं से टाइम सेट होके जाता है और एक बार ये एटॉमिक क्लॉक सेट हो गई वो तो ऊपर से बस रेडिएशन छोड़ती रहेगी। अब आपके यहाँ पे जो यूनिट्स हैं वो पूरे उसको कनेक्ट करते रहेंगे, दैट इज इट, उससे ज्यादा कुछ भी नहीं होना है। क्लियर हो गया? चलो अब आगे चल रहे हैं दोस्तों, एटॉमिक क्लॉक बाय इसरो। आपको मूल रूप से मालूम होना चाहिए इसके एलिमेंट्स क्या-क्या हैं। ये एक्स्ट्रा कंटेंट है, आप अगर इसको पढ़ लेंगे तो अच्छा रहेगा, बहुत डिटेल में कोई पूछेगा नहीं आपसे, क्योंकि ये फिजिक्स की एग्जाम नहीं है। हाँ, हालांकि बेसिक फिजिक्स है syllabus में, उतना बेसिक मैंने बता दिया है आपको। चलिए दोस्तों, अब हम अगले पर आ गए हैं, BrahMos and the indigenous seeker. BrahMos missile Bharat ने रूस के साथ मिलकर बनाई। पहले सोवियत यूनियन हमारा बहुत बड़ा दोस्त था, हमने बहुत हथियार खरीदे। पहला कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया ना, मूल रूप से एटॉमिक क्लॉक क्या करती है समझ में आ गया ना, एक्सट्रीमली प्रिसाइज टाइम कीपिंग। और ये आप स्पेस में भी यूज कर सकते हैं, पृथ्वी पे भी यूज कर सकते हैं, ये घड़ी आप कहीं भी यूज कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि स्पेस में, लेकिन इसरो लेके गया, आईआरएनएसएस में लेके गया, ये बताना था इसलिए मैंने स्पेस बोला। अब ब्रह्मोस पे आते हैं। पहला कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया तो एक बार सब लोग बोल दीजिए यस सर, करके दिखाएंगे। दोस्तों, सोवियत यूनियन हमारा बहुत बड़ा दोस्त हुआ करता था, बहुत हथियार सप्लाई करता था, सब करता था, कई बार साथ में टेक्नोलॉजी भी सप्लाई कर देता था हथियार के वगैरह। सोवियत यूनियन का तो पतन हो गया, फिर हमने रूस से बहुत अच्छी दोस्ती कर ली। 1991 के बाद रशिया बना, यूएसएसआर खत्म हुआ, हमने हथियार खरीदने जारी रखे। और फिर कुछ समय पहले हमने एक जॉइंट वेंचर कंपनी बनाई, संयुक्त उपक्रम बनाया। भारत भी उसमें है, रूस की भी कंपनी है, और दोनों ने मिलके दुनिया की सबसे शानदार मिसाइल अपनी रेंज कैटेगरी में, अपनी स्पीड कैटेगरी में, इसको दुनिया की सबसे शानदार मिसाइल माना जाता है, ब्रह्मोस। ब्रह्मपुत्र और मस्कवा, ये दो नदियों का नाम जोड़ा तो बना ब्रह्मोस। ये हमने बनाना शुरू किया। आज हम इसको दुनिया में बेच भी रहे हैं और ये missile technology control regime MTCR के नियमों के तहत भी आता है। MTCR Missile technology control regime. Basically MTCR क्या करता है, दुनिया में ऐसे चार डिफेंस टेक्नोलॉजी कंट्रोल रेजीम्स हैं, सुरक्षा प्रौद्योगिकी नियंत्रण व्यवस्थाएं, कि भाई ऐसा नहीं हो कि नॉर्थ कोरिया को सबने मिसाइलें भेज डाली तो नॉर्थ कोरिया तो किसी पे भी बरसा देगा। तो आपको एक मिसाइल टेक्नोलॉजी कंट्रोल रिजीम है कि अगर रूस भारत के साथ करेगा तो भाई 300 किलोमीटर के आगे की रेंज नहीं रखेगा, इतने मैक्स से अधिक स्पीड नहीं रखेगा, ऐसे बहुत सारे नियम होते हैं। भारत एमटीसीआर के नियमों का पालन करता रहा है। तो मैंने एमटीसीआर आपको इसलिए बताया ताकि आपको ये पता हो कि ये सारी मिसाइलों का जब निर्माण शुरू हुआ तो ये एक नियमबद्ध तरीके के तहत हुआ। समझ में आया? शशि कपूर जी पूछ रहे हैं कि सर पीडीएफ मिल जाएगा आपको? उसके लिए हिंद महासागर तैर के मोजाम्बिक तक एक बार जाना पड़ेगा, वहां हमने आपके लिए 50 पीडीएफ रखे हुए हैं। शाम तक शशि बाबू पहुंच जाएंगे तैर के, गारंटी। अरे मिलेगा यार गुरु, क्यों नहीं मिलेगा यार, हम तुम्हारे दोस्त हैं, दुश्मन थोड़ी है। पीडीएफ देंगे, शानदार पूरा पीडीएफ दे देंगे यार, तुमको पूरा पीडीएफ दे देंगे, कसम से बोल रहे हैं, बिल्कुल चिंता मत करो तुम, बिल्कुल चिंता मत करो। ब्रह्मपुत्र और मस्कवा एमटीसीआर। कमलकांत नायक जी एस फोर हंड्रेड बोल रहे हैं। एस फोर हंड्रेड प्यारे दोस्तों ये तो मिसाइल डिफेंस सिस्टम है, वो तो मिसाइल शील्ड है। समझ में आ गई? गायत्री मोहपात्रा जी बोल रही हैं सर कोड। गायत्री जी आज लेट आई, आज गायत्री जी अपने भाई को राखी बांध रही थी, उसके बाद भाई से पैसे मिले और गायत्री जी मिठाई खाने में व्यस्त हो गई, इसलिए गायत्री जी लेट आई। वो कोड मांग रही हैं, वो भूल गई हमने क्या अनाउंस किया कि आज और कल के सेशन की कंबाइंड पंद्रह क्वेश्चन की क्विज कल होगी गायत्री जी, आज नहीं। क्या बात है। ब्रह्मोस मिसाइल प्रोग्राम हमारा संयुक्त उपक्रम है। ये एक रैमजेट सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है, ये अच्छे से नोट कर लो। अब आप बोलेंगे सर ये रैमजेट क्या होता है, अभी पढ़ा दूंगा आपको। जब मैं एक टेक्नोलॉजी पढ़ा रहा हूं तो मैं साथ में आपको सब कुछ बताऊंगा। ये अलग अलग प्रकार के इंजन हैं, solid propulsion engine, liquid propulsion engine, hybrid propulsion engine, ramjet engine, scramjet engine, cryo engine. ये पूरा बताऊंगा आपको। ये जो पूरे पहला प्रोपल्शन बेस, दूसरा हाइब्रिड, तीसरा रैमजेट, तीसरा चौथा स्क्रैमजेट, पांचवा क्रायो, ये पूरे पांचों प्रकार अभी बताऊंगा दो मिनट में, ये भी परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। तो बात सिर्फ ब्रह्मोस की नहीं, हम सब कुछ पढ़ेंगे, है कि नहीं? एक चीज पढ़ो तो उससे जुड़ी हुई सारी चीजें पढ़ लेना चाहिए। यस और नो, क्लियर हो गया प्यारे दोस्तों? अब एक स्टेप आगे चलता हूं। My dear student, Gulshan Kumar ji बहुत बहुत धन्यवाद आपके प्यार के लिए। सत्कृत पाठक बोलता है sir you are very funny, sir आप बहुत ही फन्नी हैं। अरे फन्नी क्या, हम तो गाने भी गाते हैं। आप आज किसी ने गाने की डिमांड नहीं की ना, तो राखी के पावन पर्व पे तो क्या क्या गाने बन सकते हैं भाई साहब, पूछो ही मत, हम आपको सारे गाने सुना देता। किसी ने गाना मांगा ही नहीं हमसे आज, तो धत तेरे कि हमने भी गाना नहीं सुनाया।
ब्रह्मोस पे वापस आ जाओ, गाना बजाना तो चलता रहेगा माय डियर स्टूडेंट। ब्रह्मोस को हमारी सेना को भी दिया गया है, वायु सेना को भी दिया गया, सुखोई के साथ लॉन्च होता है, समुद्र में भी दिया गया है, और तीनों सेनाओं के पास एडेप्टेशन कर करके ब्रह्मोस लगाए गए हैं। समझ लेना इस बात को अच्छे से। ये क्रूज मिसाइल 3 मैक की स्पीड पे चलती है, यानी ध्वनि की गति से 3 गुना ज्यादा, और अपनी कैटेगरी में रैमजेट सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल में ये सबसे परिष्कृत 3 मैक, मच नहीं है, गलत छप गया, 3 Mach. India supplies the BrahMos inertial navigation system and fire control system. तो अब भारत क्या क्या सपोर्ट कर रहा है? भारत ब्रह्मोस में लगने वाले, देखिए ये इसके अलग-अलग हिस्से हैं, ये आपको ब्रह्मोस के अलग-अलग हिस्से दिखेंगे। इस तरफ लगा होता है गाइडेंस सिस्टम, यहां होता है प्रोपल्शन सिस्टम, ये हो गए इसके विंग्स और फिन्स, ये इसका सॉलिड स्टेट प्रोपेलेंट होता है। ये चार इसके बड़े हिस्से हैं। समझ में आया आपको? ब्रह्मोस एरोस्पेस नाम है, ये भारत का झंडा, ये रूस का झंडा। नाउ भारत इसमें इनर्शियल नेविगेशन सिस्टम सप्लाई करता है और फायर कंट्रोल देता है। रूस क्या देता है? Ramjet propulsion system and seeker. अभी तक अब धीरे धीरे भारत ने सीकर भी खुद बनाना शुरू कर दिया, क्योंकि कई मुद्दों पर रूस के साथ इसमें काफी विवाद हुआ था सीकर की क्वालिटी को लेके, सीकर की फंक्शनैलिटी को लेके, तो भारत ने उसमें सीकर भी लगाना शुरू कर दिया है। ये रशियन सीकर है, ये इंडियन सीकर है, दोनों में ये फर्क है, अभी देखेंगे इसको। Indian ministry of defence MOD का जो रिसर्च आर्म है डीआरडीओ और इंडियन आर्मी ने supersonic BrahMos cruise missile fitted with Indian made seeker को राजस्थान में 2018 में सफलतापूर्वक परीक्षण कर लिया। समझ में आया आपको? तो सबसे पहले पोखरण टेस्ट रेंज में 2018 में राजस्थान में इंडियन सीकर का, तो seeker is one that seeks out the target, वो थर्मल सिग्नेचर्स के साथ सीक आउट करता है, वो लॉक हो जाता है टारगेट के साथ और सीक करता है टारगेट को। और ये क्रूज मिसाइल है, बैलिस्टिक मिसाइल नहीं है। बैलिस्टिक मिसाइल वो होती है जैसे अग्नि, जो पहले अंतरिक्ष में जाती है और वहां से भयानक गति से नीचे आती है लक्ष्य पे, तो वो बुलेट की गति से 5 6 7 8 गुना हो सकती है, और इसलिए बैलिस्टिक मिसाइलों को रोकना लगभग असंभव होता है, लगभग असंभव। क्रूज मिसाइलों को फिर भी रोक सकते हैं, बैलिस्टिक को तो प्रैक्टिकली माना जाता है कि बहुत ही लक से रुक गई तो रुक गई, हालांकि सिस्टम पूरे बने हुए हैं, but one doesn't know until there is a full fledged war. Cruise मिसाइलों में आपके पास लॉइटरिंग एबिलिटी भी होती है, सेंसर्कलिंग एबिलिटी भी होती है। बैलिस्टिक में ये कुछ नहीं होता, बैलिस्टिक अंतरिक्ष में जाती है, वहां जाके उसके सारे ऊपर के जो कैप होती है वो खुलती है, मिसाइलें बाहर आती हैं, बम, और वो अलग-अलग जगह गिर जाते हैं। एक साथ 10 बम वहां से चलाए जा सकते हैं, न्यूक्लियर भी हो सकते हैं, नॉन न्यूक्लियर भी, टिपिकल थर्मल म्यूनिशन भी हो सकता है। क्रूज में ऐसा नहीं है, क्रूज में आपके पास कुछ हद तक कंट्रोल रहता है।
Precision strike weapon with indigenous seeker, इसने अपना काम सही ढंग से 2018 में कर दिया था और ये पहली बार था जब भारत ने 2018 में खुद का सीकर लगाया। तो ये एक Indigenous Technology में हमने आपको बताया। फिलहाल अभी रशियन सीकर हम यूज कर रहे थे, लेकिन भारत धीरे-धीरे उसको छोड़ता जा रहा है और अपने सीकर लगाता जा रहा है। तो आखिर ऐसा क्यों? Seeker system basically precision ability का मूल मंत्र है। हमारी ब्रह्मोस मिसाइल की सटीक प्रभा-, प्रहार की प्रभावशीलता बढ़ाने में सीकर का सबसे बड़ा योगदान होता है। Electronic corporation of India limited, Bhabha atomic research centre BARC और defence research and development laboratory DRDL और ब्रह्मोस एरोस्पेस के साथ मिलकर सीकर बना रहा है। ये चार संस्थान हैं जो मिलकर सीकर बना रहे हैं। ईसीआईएल, भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र, डीआरडीएल और ब्रह्मोस एरोस्पेस चारों मिलकर भारतीय सीकर बना रहे हैं। ब्रह्मोस एक टू स्टेज मिसाइल सिस्टम है दोस्तों, दो चरण का मिसाइल सिस्टम है जिसमें पहले सॉलिड प्रोपेलेंट बूस्टर इंजन होता है। जब सॉलिड प्रोपेलेंट होता है तो वो मिसाइल को सुपरसोनिक स्पीड पे ले आता है। हम इसकी बात कर रहे हैं। पहले ये नीचे ठोस ईंधन होता है, ये बर्स्ट होता है पहले, ये पूरा का पूरा भयानक स्पीड से जब जलना शुरू होता है तो मिसाइल आगे निकलती है। ये मिसाइल को सुपरसोनिक स्पीड पे ले आता है। उसके बाद ये हिस्सा अपने आप इससे कट के मिसाइल से अलग हो जाएगा, वजन घटेगा, फ्यूल स्पेंट हो चुका है, हिस्सा अलग हो जाएगा। उसके बाद ram jet propulsion takes over, अभी पढ़ाऊंगा आपको। जब रैम जेट प्रोपल्शन आता है वो उसको 3 मैक की क्रूजिंग स्पीड पे ले जाता है। 290 किलोमीटर की इसकी अटैक रेंज है और ये 15 किलोमीटर हाइट तक जा सकता है और 10 मीटर जमीन के नीचे तक चल सकता है। समझ में आ गया? तो पानी के ऊपर आपने इसको चलाया तो ये 10 मीटर ऊपर तक भी फ्लो कर सकता है। रेडार से बच के निकलने के लिए बहुत अच्छी टेक्निक। इस सिस्टम की रेंज को 400 किलोमीटर तक बढ़ाया जा रहा है और इसमें जो हथियार हैं 200 से 300 किलो के बीच के हो सकते हैं। फायर एंड फॉरगेट प्रिंसिपल इसमें लगता है। फायर और पूरी तरह से भूल जाइए, मतलब इसको आपने एक बार फायर कर दिया, भूल जाओ, वो अपना काम कर ही देगा। फायर एंड फॉरगेट कहते हैं इसको। समझ में आ गया आपको? तो प्यारे दोस्तों, दिसंबर 2019, आज से कुछ ही महीने पहले, ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल को टेस्ट फायर किया गया था, इंडिजिनसली मेड एयरफ्रेम और फ्यूल मैनेजमेंट सिस्टम। बेसिकली कहने का मतलब यह है कि ब्रह्मोस धीरे-धीरे पूरा स्वदेशी होता चला जा रहा है। भारतीय वैज्ञानिकों ने इसकी सभी टेक्निकों को ऑलमोस्ट मास्टर कर लिया है और ये पूरा का पूरा अपने आप में स्टैंड अलोन इंडियन प्रोडक्ट कुछ महीनों में बन सकता है। हालांकि रूस के साथ रिश्ते जारी रहेंगे, उनसे हम टेक्नोलॉजी लेते रहेंगे, लेकिन हम इसका स्वदेशीकरण करते चले जा रहे हैं। Universal missile for multiple platform याद रखिएगा। फायर एंड फॉरगेट प्रिंसिपल है। हाई सुपरसोनिक स्पीड पूरी फ्लाइट में होती है, बहुत लंबी फ्लाइट अलग-अलग ट्रेजेक्टरीज ले सकती है, लो रेडार सिग्नेचर पकड़ना मुश्किल होता है, एक्यूरेसी बहुत भयंकर है। और सुखोई जैसे बहुत डेडली विमानों पे लगा के जब इसको चलाया जाता है तो एक तो सुखोई की स्पीड और ऊपर से ब्रह्मोस की speed, it is an absolute deadly combination. BrahMos में तो अगर बम नहीं भी फिट किया जाए, उसकी काइनेटिक एनर्जी इतनी भयंकर होती है कि वो पूरे शिप को उड़ा सकती है। तो ये एक बहुत बड़ा डेटरेंट है हमारे दुश्मनों के लिए ब्रह्मोस। अब आइए दोस्तों जरा इंजन्स के प्रकार देख लें, ये बहुत जरूरी है, एग्जाम में पूछ सकते हैं। उसके बाद हम भारत की एक बहुत बड़ी सफलता पे बात करेंगे, thorium nuclear reactor. Doctor Homi Bhabha Bharat के हीरो, जिन्होंने भारत का domestic three stage nuclear power system develop कर दिया। जीनियस आदमी थे, हालांकि बहुत कम उम्र में चले गए, लेकिन बहुत ही जीनियस व्यक्ति थे। तो हम उस पर भी थोड़ी देर बाद आएंगे। सेशन में मजा आ रहा हो तो एक बार करके दिखाएंगे, बोल दीजिए और फटाफट सेशन को लाइक कर दीजिए। और भैया सभी लोग ध्यान रखें, कृपया बहुत अच्छे से खुद को सुरक्षित रखें। हमारे केसेस की संख्या भी बढ़ गई है, मृतकों की संख्या भी बढ़ रही है और भारत, अमेरिका, ब्राजील टॉप थ्री में फिक्स हो गए हैं। बहुत भयानक गति से केसेस बढ़ रहे हैं, हालांकि नाइन्टी परसेंट रिकवर भी होंगे, पर अब वो जब होंगे तब होंगे। मौतें तो हो ही रही ना आज, और बहुत सी मौतें हैं और बहुत से केसेस तो रिपोर्ट तक नहीं हो रहे हैं। तो कोविड एक जेन्युइन समस्या है, अपने आप को बचा लें, बस आप केवल इतना कीजिए, अपने परिवार को बचा लें, मास्क लगाएं, सैनिटाइजर यूज करें, साबुन का इस्तेमाल करें और go corona go, no corona no, corona माता शांत हो, करुणा माता शांत हो, ये मंत्र लगातार बोलें, उसके बिना करुणा माता जाएगी नहीं भैया, बता रहे हैं आपको। हम तो बहुत महीनों से आपको बता रहे हैं, अब आप लोग कर ही नहीं रहे हो, इसलिए करुणा माता जा ही नहीं रही, मैं क्या कर सकता हूँ, नहीं तो अभी तक तो चली गई होती। हाँ नहीं तो। नवाम जुली जी को हमारी क्लास अच्छी लग रही है, आपको बहुत बहुत धन्यवाद, और आप साथ में पढ़ रहे हैं, बहुत बढ़िया बात है, बहुत बढ़िया बात है। Can we use ballistic missiles on asteroid? नहीं प्रतीक जी, एस्टेरॉइड तक वो मिसाइल नहीं जाएगी क्योंकि वो तो पलट के नीचे आ जाएगी। मैं बीच में से थोड़ा पीछे जाके अब देख रहा हूं तो अब बोला गया है, प्रताप बोल रहे हैं सर आप भी अनअकैडमी, अरे और उसके बाद उसने सर पकड़ लिया। सर क्यों पकड़ रहे हो यार, हमारा पीटी एजुकेशन और आईएएस एकेडमी मस्त चल रहा है, कितना कंटेंट रोज वहां जाता है, साथ ही साथ हम अनअकैडमी पे भी काम कर रहे हैं। सर सर मत पकड़ो यार, ऐसे बहुत बुरा लग रहा है, हम तो पकड़ नहीं सकते, तिलक बिगड़ जाएगा। तो प्यारे दोस्तों अब आइए इंजन की बात कर लेते हैं। अब जब हम इंजन की बात करते हैं, एक सॉन्ग बनता है, रजत स्वरूप बोलते हैं, तो अगर सॉन्ग बनता है तो ये लो सॉन्ग गा देते हैं। आपको सॉन्ग चाहिए, भूल गए, हाँ वो शादी हो गई चली गई, तुम शादी हो गया घर बसा लिया, अब उसके बाद सिर्फ अपने परिवार का देख रहे हो, very bad boy, very bad boy. Rakhi के इतने खूबसूरत गीत आते थे, आजकल तो ज़्यादा नहीं आते, पहले सेवेंटीज एटीज तक बहुत आए थे। तो एक गीत जो मुझे याद आया मैंने आपको सुना दिया। फिलहाल ब्रह्मोस पे वापस आ जाओ गुरु, अब जरा ब्रह्मोस को राखी बांध दी जाए फटाफट फटाफट, यस और नो। अब यह है प्यारे दोस्तों हमारे पांच प्रकार के इंजन। सॉलिड प्रोपल्शन का मतलब होता है उसमें जो ईंधन होता है ना बेटा, वो ठोस ईंधन होता है। समझ में आई बात आपको? वो ठोस ईंधन होता है। I hope that is very clear. Liquid में ईंधन होता है तरल, नॉर्मली एल्यूमिनियम पाउडर होता है ईंधन सॉलिड में। इसमें एडवांटेज ये होता है स्टोर करना बहुत आसान, हैंडलिंग बहुत आसान और हाई स्पीड बहुत जल्दी आ जाती है इसके अंदर। समझ में आया? तो जहां भी आपको बहुत जबरदस्त थ्रस्ट तुरंत चाहिए तो वहां पर आपको यह किया जाता है। शंखदीप होरे को ब्रांड व्रांड सब पता है, बोलता सर ये तो वो फास्ट ट्रैक का सस्ता वाला चश्मा है। ये फास्ट ट्रैक भी डुप्लीकेट है, सड़क पे पिचहत्तर रुपए में बिक रहा था, बार्गेन करके पैंसठ में लिया मैंने। कोई तकलीफ है तुमको? ये डुप्लीकेट वाला फास्ट ट्रैक है, हम तो पहनेंगे, कोई प्रॉब्लम है? ओरिजिनल है यार भाई, ऐसा मत करो यार, है ऐसा मत करो, ओरिजिनल है भाई, ओरिजिनल है। तो प्यारे दोस्तों ये हो गया फ्यूल। और लिक्विड प्रोपल्शन में आप हाइड्रोकार्बन्स यूज करते हैं, लेकिन थोड़ा सा ये डिफिकल्ट और कॉम्प्लेक्स हो जाता है। प्रोपल्शन को restricting the fuel flow by valves कर सकते हैं। सॉलिड के बजाय लिक्विड वाले में कितना थ्रस्ट कैसे कैसे जनरेट करना वो थोड़ा कंट्रोल में रहता है, इसलिए यूज होता है। अदरवाइज क्विक थ्रस्ट चाहिए तो सॉलिड पे जाएंगे। ये चीजें समझ लेना है, ये सब डायरेक्टली syllabus का हिस्सा बेटा आपका। हाइब्रिड प्रोपल्शन में पहले सॉलिड आता है फिर लिक्विड। अभी तो हम ईंधन की ही बात कर रहे हैं, अभी प्रोपल्शन सिस्टम पे आने वाले हैं। और इस प्रकार के प्रोपल्शन में जो इन दोनों के माइनसेस हैं उनको ध्यान में रखते हुए दोनों के प्लसेस को ले लिया जाता है। अब आ जाओ रैमजेट पर। अब इसकी बात कर रहा हूं मैं, यह है रैमजेट इंजन। हमने इसरो में क्या देखा, रैमजेट प्रोपल्शन की बात की थी। तो ये रैमजेट क्या होता है समझ लेना बेटा। रैमजेट इंजन में कोई भी टरबाइन नहीं होते, जैसे कि ये टर्बोजेट में ये आगे टरबाइन लगे हुए हैं। टरबाइन, टरबाइन क्या होती है? बड़ी बड़ी चक्रियां होती हैं। हमने आपको बिजली कैसे पैदा होती बताई थी भाई। ऊपर हाइड्रो पावर प्लांट में पानी गिरता है, टरबाइन घूमती है, टरबाइन घूमती है तो जनरेटर के अंदर मैग्नेटिक फील्ड में क्रैंकशाफ्ट घूमेगा तो बिजली पैदा होगी। न्यूक्लियर पावर प्लांट में वो गर्म होता है तो स्टीम बनती है, स्टीम टरबाइन पे गिरती है तो टरबाइन की पूरी चक्री घूमती है तो वो जनरेटर काम करता है। थर्मल पावर प्लांट में कोयला जलाते हैं तो पानी गर्म होता है तो भाप बनती है तो तेज भाप टरबाइन को घुमाती है। सारा बिजली बनाने का काम टरबाइन से होता है, सिवाय सोलर पावर में। सोलर पावर में तो सीधे सीधे पावर बाहर आती है, उसमें तो कोई टरबाइन का काम ही नहीं है। लेकिन बाकी सभी जगह सिद्धांत टरबाइन का होता है। यह हम आपको कई बार पढ़ा चुके हैं, याद आ रहा है कि नहीं आपको टरबाइन? यस और नो जल्दी बताइए। लेकिन यहां टरबाइन नहीं होती जो कि टर्बोजेट में होती है। यहां पर यह इंटेक एयर है दोस्तों, ये इंटेक एयर है, ये इंजन आगे चला और ये वातावरण मतलब ये वैक्यूम में नहीं चल पाएंगे, से इन्होंने हवा अंदर ली।
जैसी हवा अंदर ली उसका कंप्रेशन हो जाता है। ये आप देख रहे हैं, ये इसके ढांचे से कंप्रेशन हो जाता है। और कंप्रेशन कैसे होता है? जिस स्पीड से ये मिसाइल चलती है वो अपने आप हवा को कंप्रेस कर देती है। और जैसे ही हवा का कंप्रेशन होता है रैमजेट इंजन में, जिसमें कोई टरबाइन नहीं, यहां पे टरबाइन का काम है, आप देख रहे हैं धीरे धीरे रिड्यूसिंग साइज की टरबाइंस लगी हुई हैं, तो ये हवा को कंप्रेस कर करके अंदर घुसा रही हैं। यहां इसके आकार और इसकी स्पीड से ही कंप्रेशन हो जाता है और यहां पर फ्यूल डाल दिया जाएगा और ये पूरा पीछे की तरफ आग निकलेगी और ये आगे निकलेगा, हॉट गैसेस एक्सपैंड हो जाएंगी। शर्त सिर्फ यह है कि जो हवा यहां अंदर घुसेगी वो सुपरसोनिक होनी चाहिए। तो पहले आपको सॉलिड स्टेट प्रोपेलेंट से स्पीड लानी पड़ेगी ब्रह्मोस में, उसके बाद ही ब्रह्मोस का रैमजेट कुछ काम कर पाएगा। लॉजिक समझ में आ गया? क्योंकि रैमजेट को ऑटोमेटिकली पहले मोमेंट से सुपरसोनिक एयर की आवश्यकता होती है। यह रैमजेट का लॉजिक हो गया। स्क्रैमजेट क्या करता है? Supersonic combustion ramjet. Scramjet का मतलब है सुपरसोनिक कंबशन रैमजेट, मतलब ये रैमजेट के ऊपर थोड़ा सा एक फर्क है। दोनों में फर्क यह है कि कंबशन यानी ईंधन का जलना हवा से मिलकर सुपरसोनिक एयर वेलोसिटी पर पूरे इंजन में चलता है। यह बहुत सरल इंजन होता है, लेकिन एरोडायनेमिकली बहुत बहुत डिफिकल्ट है। नॉर्मली इसमें ईंधन हाइड्रोजन यूज होता है। फिर तीसरा आता है क्रायोजेनिक इंजन। यह है क्रायोजेनिक इंजन। आप जानते हैं भारत ने विकास क्रायोजेनिक इंजन बना लिया है। हमारे बाहुबली जीएसएलवी मार्क थ्री में क्रायोजेनिक इंजन लगा हुआ है। लास्ट स्टेज पे, फर्स्ट सेकंड थर्ड स्टेज पे क्रायोजेनिक लगा हुआ है और वो कई टनों के सैटेलाइट को लेके जाता है, मालूम है ना आपको। गैसेस को बहुत ही लो टेम्परेचर पर स्टोर करते हैं। नॉर्मली लिक्विड हाइड्रोजन होती है और लिक्विड ऑक्सीजन इसका ऑक्सीडाइजर होता है और इस प्रकार से ये क्रायो इंजन होता है। ये मैंने आपको सब प्रकार के इंजन बता दिए, इन पे सवाल बन सकते हैं, इससे ज्यादा डेप्थ में कोई नहीं पूछेगा, बस आप इतना कर लेना। तो भैया मजा आया तो ठोको लाइक और बोलो Sandeep Sir जिंदाबाद, मजा आ गया sir. Ramjet, scramjet, turbine engine, cryo engine सारे क्लियर हो गए। अब आते हैं थोरियम न्यूक्लियर रिएक्टर्स पर। प्यारे दोस्तों, भारत में यूरेनियम की अधिकता नहीं है, भारत में अधिकता है थोरियम की। मोनाजाइट सैंड्स में, रेतों में, हमारे बड़े बड़े बीचेस पे लाखों टन थोरियम अवेलेबल है। प्रॉब्लम है कि थोरियम न्यूक्लियर फिशन में, परमाणु विखंडन में उतना अच्छा काम नहीं करता जितना यूरेनियम करता है। तो इसको सीधे सीधे परमाणु रिएक्टर में नहीं डाला जा सकता। समझ में आया आपको? इसको आपको डालने के लिए पहले थोड़ा सा परिष्कृत यूरेनियम लगेगा, उसके बिना नहीं होगा। यस और नो, यस और नो, यस और नो, यस और नो, समझ में आया आपको? My dear students, India does not have large reserves of uranium but it has the largest reserves of thorium. कितनी बड़ी बात है, विश्व में थोरियम के सबसे बड़े भंडार कहां है भैया?
भारत में। तो एक बार कमेंट थ्रेड में लिख दो थोरियम जिंदाबाद। अब यार थोरियम जिंदाबाद <laughs> मजबूरी है लिखना, क्योंकि यूरेनियम है नहीं ज्यादा, इसलिए कभी हमको उज्बेकिस्तान से लाना पड़ता है, कभी कहां से लाना पड़ता है, कभी कहां से लाना पड़ता है। बीच में हम पे बैन लग गया था जब पोखरण टू हुआ था अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार में, अमेरिका ने सैंक्शन लगा दिए थे। उस वक्त हम पे क्रायोजेनिक इंजन का सैंक्शन लग गया था, तो हमने खुद का डेवलप कर लिया। ये भारत में बहुत अच्छी, जहां हम पे कोई बैन लगाता है तो फिर हमारी आत्मा जाग जाती कि अरे ऐसी की तैसी, हम पे बैन लगा दिया, अब हम खुद टेक्नोलॉजी बना के बताएंगे। और हम हर बार खुद की टेक्नोलॉजी बनाते हैं। ग्रे कंप्यूटर पे रोनाल्ड रीगन ने बैन लगाया, भारत ने खुद के सुपर कंप्यूटर बना लिए, chips super computer C H I P P S. Thorium cryogenic engine पे उस वक्त बिल क्लिंटन ने बैन लगाया, इसरो वालों ने खुद के क्रायोजेनिक इंजन बना दिए। तो इस प्रकार से भारत में ये एक टेंडेंसी है कि हम टेक्नोलॉजी बनाते हैं जैसे हम पे कोई बैन लगाता है। तो India does not have large reserve, लेकिन थोरियम का तो दुनिया के टोटल भंडारों में से 8.4 लाख टन भारत के पास है। समझ में आ गया? ये कुछ फिगर्स हैं, थोड़े से याद रखिएगा। थोरियम में एक ही समस्या है कि इसको मैं परमाणु संयंत्रों में, परमाणु ईंधन के रूप में प्रत्यक्ष रूप से नहीं डाल सकता, क्योंकि थोरियम फर्टाइल है लेकिन फिसाइल नहीं है। वो अपने आप में विखंडन नहीं कर पाता, लेकिन किसी दूसरे के साथ कंबाइन करके उत्पादकता बढ़ा सकता है। तो it is fertile but not fissile, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। तो थोरियम जो होता है प्यारे दोस्तों, उपजाऊ तो होता है लेकिन विखंडनीय नहीं होता, और इसलिए उसको जब तक आप रिसाइकल प्लूटोनियम वगैरह के साथ में नहीं करोगे, पुनर्चक्रीकरण वाले प्लूटोनियम के साथ में, तब तक उसका ज्यादा फायदा नहीं होता। अब आप बोलेंगे सर कैसे कैसे कैसे, ये देख लीजिए। डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा का बनाया हुआ three stage nuclear power generation system of India, ये स्टेज वन है, ये स्टेज टू है, ये स्टेज थ्री है। तो ये सज्जन ने बहुत पहले ही समझ लिया था कि भारत को ये प्रॉब्लम आएगी, इसलिए उन्होंने ऐसा बनाया। सबसे पहले यू टू थर्टी फाइव का कंजम्पशन होता है फर्स्ट स्टेज में, डिप्लीटेड यूरेनियम बाहर आता है, प्लूटोनियम बाहर आता है। अगले इसमें यू टू थर्टी थ्री का प्रोडक्शन होता है, थोड़ा बहुत थोरियम अब यहां यूज होना शुरू होता है, और फाइनली प्रॉपर प्रॉपर तीसरे स्टेज पर थोरियम का डायरेक्ट यूज होता है। ये इस तरह से आपको यहां पे हमने बताया है। और क्योंकि थोरियम के भंडार हैं इसलिए हमारी मजबूरी, अगर हमारे यहां परिष्कृत यूरेनियम मिलता, मतलब हम बात कर रहे हैं प्यारे दोस्तों वेपन्स ग्रेड यूरेनियम 235 की, तो उस केस में हम ये सब करने की जरूरत ही नहीं थी। तो इतना थोड़ा सा ध्यान रखना, three stage nuclear power system जो डेवलप किया हमारे यहाँ डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा ने। तो जो कुछ बहुत बड़े बड़े दिग्गज विज्ञान के हुए जिनके नाम आपको याद होने चाहिए, परमाणु ऊर्जा में doctor Homi Jehangir Bhabha, space research में अंतरिक्ष विज्ञान में doctor Vikram Sarabhai, doctor Satish Dhawan, missile में डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम। ये चार नाम ऐसे हैं जो आपको बिल्कुल याद रखने चाहिए। ये भारत के सच्चे हीरो हैं।
इन लोगों ने जो बीज बोए, इन लोगों ने जो वृक्ष लगाए, वो आज इतने बड़े हो गए कि उनके मीठे मीठे फल आप और हम खा रहे हैं। लेकिन हमको उन जड़ों के बारे में, उन बीजों के बारे में भूलना नहीं चाहिए कि जब भारत में कुछ था ही नहीं, तो जब ये शुरुआत हुई, जीरो से सब बनना शुरू हुआ सत्तर साल पहले से, आज वो वट वृक्ष बना है। लेकिन रूट्स में भी तो किसी ने मेहनत की है ना, इसलिए मैं सारे नाम बार बार बताते रहता हूं, आज की पीढ़ी को ये नाम मालूम होने चाहिए। बात समझ में आई कि नहीं आपको मेरी? वेरी गुड दोस्तों। तो थोरियम फर्टाइल है, फिसाइल नहीं। थोरियम के फ्यूल को हम फिसाइल यूरेनियम 233 के साथ अलग-अलग परमाणु संयंत्रों में इस्तेमाल कर सकते हैं। थोरियम प्राकृतिक रूप से मिलता है, हल्का सा रेडियो एक्टिव मेटल होता है। 1828 में स्वीडन के केमिस्ट जॉन्स जैकब बर्जिलियस ने ढूंढ के निकाला था, जिसने उसको Norse god of thunder, thunder यानी जो कड़कड़ाहट आती है आवाज की, तूफानी कड़कड़ाहट, थोर, वो भगवान है थोर, उनके नाम पे थोरियम रखा गया। ये इनसॉल्युबल होता है और इसीलिए ये रेतों में आसानी से मिल जाता है। ये अघुलनशील है, अगर घुलनशील होता तो यूरेनियम की तरह वो तो पानी में घुल जाता, लेकिन ये बिल्कुल भी पानी में घुलता नहीं है, इसलिए रेतों में मिल जाता है आसानी से। ये इसकी कुछ फिजिकल प्रॉपर्टीज हैं, क्या पता कभी कोई कहीं पूछ ले, मैंने सोचा लग गया तो बता दूं। इसका नाम थोर भगवान के नाम पे आया, नॉर्थ गॉड ऑफ थंडर, ये भी थोड़ा सा याद रखना। तो ये भारत के थोरियम डिपॉजिट्स हैं, एक बार अच्छे से देख लीजिए। तमिलनाडु में तो भर भर के मिलते हैं। और ये थोरियम ओरिजिनली जिस मोनाजाइट सैंड से निकलता है ये आपके सामने है, इसमें से थोरियम को एक्सट्रैक्ट किया जा सकता है। मोनाजाइट ओर में 9% थोरियम मिलता है, जो कि काफी हाई कॉन्सेंट्रेशन है। हमारे वैज्ञानिक डॉक्टर भाभा साहब ने 3 स्टेज न्यूक्लियर प्रोग्राम बनाया था डेवलपिंग न्यूक्लियर एनर्जी के लिए, ठीक है। ये सबसे पहले इनके दिमाग की उपज थी, क्योंकि आप जब देखिए आज भारत की टोटल इंस्टॉल्ड इलेक्ट्रिसिटी कैपेसिटी, ये थोड़ा सा फंडा बता रहा हूं, अच्छे से समझ लो। सेशन में मजा आ रहा है कि नहीं, बोर तो नहीं हो रहे हो? नहीं तो बोलोगे सर आज राखी का दिन, त्योहार का दिन, और आज के दिन आपने हमको पढ़ाना शुरू कर दिया। अरे भाई पढ़ाई लिखाई का कोई दिन थोड़ी होता, सारे दिन पढ़ाई लिखाई के होते हैं, यस और नो। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जब हमने शुरू किया था यह पूरा परमाणु का, तब एक विजन ये था कि हमारे यहां एनर्जी का बहुत बड़ा हिस्सा परमाणु से आएगा। जैसे फ्रांस में 70% बिजली परमाणु बिजली है, भारत में ऐसा नहीं हो पाया बहुत सारे कारणों से। हमारी टोटल बिजली क्षमता है 370 गीगावाट, आज की क्षमता बता रहा हूं। भारत की स्थापित विद्युत क्षमता आज 370 गीगावाट, मतलब आप और हम पूरा भारत मिलके एक सेकंड में 370 गीगावाट आज यूज कर सकते हैं। समझ में आ गया? प्रति सेकंड 370 गीगावाट की कैपेसिटी है, कितनी बनेगी कितनी नहीं बनेगी उसको छोड़ो, उसमें से परमाणु है केवल 6.8 गीगावाट। तो परमाणु एक्चुअली भारत के 2% के बराबर है, जो बिल्कुल ही कम है। और अब क्या है, मैं प्रैक्टिकली परमाणु ऊर्जा को भारत में अब ज्यादा महत्व अब इसलिए नहीं देता हूं क्योंकि रिन्यूएबल एनर्जी इतनी तेजी से बढ़ रही है कि परमाणु को बढ़ा बढ़ा के आप कितना बढ़ा लोगे, 50% तक तो ले ही नहीं जा सकते ना, इंपॉसिबल है।
अक्षय ऊर्जा, सोलर हो गया, विंड हो गया, वगैरह वगैरह, ये सब इतना तेजी से बढ़ रहा है कि परमाणु कभी भी कीप पेस कर ही नहीं पाएगा। तो प्रैक्टिकली परमाणु अब इस गेम से भारत में सिविलियन में बाहर है। लेकिन परमाणु का फायदा है, हमारे सारे परमाणु बमों के लिए उसी में से प्लूटोनियम निकलना है। आप बम बनाओगे कहां से? तो सिविल मिलिट्री पैरेलल चलता है पूरा का पूरा। ये मालूम है ना आपको, डुअल यूज टेक्नोलॉजी है। इसरो ने जो मिसाइल बनाई वही तो डीआरडीओ की अग्नि बनेगी, इसरो ने जो रॉकेट बनाया वही तो डीआरडीओ का मिसाइल बनेगा। लॉजिक टेक्नोलॉजी तो सेम ही है ना, फर्क क्या है? इसरो ऊपर टोपी के अंदर उपग्रह रखता है, डीआरडीओ टोपी के अंदर बेस्ट विशेष का एक मैसेज रखता है न्यूक्लियर बम के साथ कि आ रहे हैं हम बीजिंग के ऊपर, बेस्ट विशेष आ ही रहे हैं, बस दस बम एक साथ गिराएंगे, हद में रह लो, पीछे हट जाओ। अभी तो हट नहीं रहे पीछे, लेकिन आज नहीं तो कल हटा के ही मानेंगे हम, ऐसा तो है नहीं। समझ में आया कि नहीं दोस्तों आपको? सारी बातें समझ में आ रही हैं? यस और नो, यस और नो, यस और नो। जोश में पढ़ाई करो भैया, जोश बहुत जरूरी है लाइफ में। तो होमी भाभा जी ने थ्री स्टेज न्यूक्लियर प्रोग्राम बनाया, ये थोड़ा सा याद रखिएगा, थोरियम को यूज करके। थोरियम फिसाइल नहीं है, लेकिन प्यारे दोस्तों अपने आप वो फिशन नहीं कर पाएगा, लेकिन उसका इस्तेमाल पॉसिबल है। It must be transmuted to uranium 233। इसे धीरे धीरे प्रसारित किया जाना जरूरी होता है दूसरे फिसाइल मटेरियल से। तो पहले दो स्टेजेस में क्या होता है, natural uranium fuelled heavy water reactor, pressurised heavy water reactor में प्राकृतिक यूरेनियम डाला जाता है। ये आपने नेचुरल यूरेनियम डाल दिया, इसमें विखंडनीय सामग्री काफी कम होती है। और plutonium fuelled fast breeder reactor, ये रहे आपके plutonium fuelled fast breeder reactor. पहले स्टेज में से बाहर निकला प्लूटोनियम, वो दूसरे स्टेज का फ्यूल बना और ये फास्ट ब्रीडर रिएक्टर है, यहां पर थोरियम मिलाया गया। हर स्टेज पे बिजली तो पैदा हो ही रही है, भले ही ये आगे की तैयारी है, लेकिन हर स्टेज अपनी अपनी बिजली देते हुए जा रही है। तो नेचुरल यूरेनियम गया, हैवी वाटर रिएक्टर में गया, प्लूटोनियम बाहर आया। जो प्लूटोनियम आया वो फास्ट ब्रीडर रिएक्टर में इस स्टेज पर अंदर चला गया और यूरेनियम 233 बाहर आ गया। तो अब इतना सफिशिएंट फिसाइल मटेरियल आ गया है हमारे लिमिटेड यूरेनियम से। और उसके बाद फाइनली थोरियम को हम थर्ड स्टेज में डायरेक्टली थर्मल ब्रीडर में यूज कर सकते हैं। ये थर्मल ब्रीडर है, इसमें थोरियम अंदर चला जाता है। तो ये है कमाल हमारा, और ये दुनिया में यूनिक है, ऐसा कहीं भी ज्यादा यूज नहीं होता है। सबसे पहले ये भारत में प्रैक्टिकली बनाया गया, थ्योरी में तो है, भारत ने मजबूरी में इसको बनाया, और ये मानता है लोहा दुनिया इस चीज का कि बहुत शानदार बनाया गया। यस और नो। तो एक बार जो हमने चारों साइंटिस्टों के नाम बताया, बच्चा बोल रहा है सर फिर से बता दो, अरे अभी बताए थे यार गुरु, ऐसा तुम गजब ना करो, हमारा दिल टूट जाए। डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा न्यूक्लियर में, डॉक्टर सतीश धवन इसरो में, डॉक्टर विक्रम साराभाई इसरो में, Doctor APJ Abdul Kalam missile technology में, और 1948 में डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी चालू करने वाले जवाहरलाल नेहरू। क्या जरूरत थी 1948 में फालतू ही साइंस टेक्नोलॉजी, क्या जरूरत थी? कौन क्या सवाल पूछ लेता, आप और मैं क्या कर लेते अगर उन्होंने नहीं डाला होता। लेकिन उन्होंने 1948 में विज्ञान का बीज डाल दिया। भारत में एटॉमिक एनर्जी का पूरा विज्ञान चालू करने का काम उन्होंने करवाया। उसी में से स्पेस टेक्नोलॉजी निकली, उसी में से आज का पूरा इसरो निकला, उसी में से ये पूरे वटवृक्ष पैदा हुए। समय लगता है, दशकों की मेहनत होती है, सब लोग कंट्रीब्यूट करते हैं, तब जाके देश बनता है। समझ में आया दोस्तों? तो ये चार्ट थोड़ा सा भैया ध्यान रखना, जिसको इसकी केमिस्ट्री समझनी है, जिसको इसके पीछे का न्यूक्लियर समझना है, वो ये है। स्टेप बाय स्टेप चार्ट डाल दिया, पढ़ लेना। बहुत ज्यादा एग्जाम में वैसे ये कोई चार्ट बनाने को तो पूछेगा नहीं आपसे, लेकिन फिर भी समझ में आसानी होती है। प्रकृति में मिलने वाला यूरेनियम कौन सा होता है बेटा? यू टू थर्टी एट, ये है वो, ये है वो। और विखंडनीय यूरेनियम कौन सा होता है? यू टू थर्टी फाइव। समझ में आया बात आपको? प्रकृति में प्यारे दोस्तों यू टू थर्टी एट मिलता है, लेकिन यू टू थर्टी एट में विखंडनीय है यू टू थर्टी फाइव, वो सिर्फ इतना सा होता है। ये देखो एक परसेंट से भी कम। अब आपने एनरिचिंग की, एनरिचिंग की, थोड़े से यू टू थर्टी एट के एटम्स को हटा दिया तो पांच परसेंट पे ये आ गया, तो इसको कहते हैं लो एनरिच्ड यूरेनियम, निम्न रूप से संवर्धित यूरेनियम। समझ में आ रहा है ना मैं परमाणु बम कैसे बनता है बता रहा हूं। ईरान यही कर रहा है और अमेरिका उसको रोकने की कोशिश कर रहा है। चाइना ने ईरान के साथ, आपको पता है ना, 400 अरब डॉलर का 25 साल का सौदा कर लिया है। ईरान गोद में बैठ गया है चीन की। बहुत खराब खबर है हमारे लिए। क्यों किया ईरान ने? क्योंकि अमेरिका ने दोस्ती तोड़ ली। 2015 में बराक ओबामा ने जाके ईरान से दोस्ती की थी, तो डोनाल्ड ट्रंप ने जाके कट्टी कर ली। उन्होंने बुच्ची की थी, इन्होंने कट्टी कर ली। अब इनने कट्टी की, सारे रास्ते बंद कर दिए, ईरान के हाथ पांव टूट गए, कोविड आ गया, ईरान जाके चाइना की गोद में बैठ गया। चाइना ने बोला आ जाओ भाई, ना धुआं, हाँ, ये धुआं, वो, वो, नी, नु, धुआं, वो, नु, हाँ। मतलब 25 साल में हम 400 अरब डॉलर का तुम्हारे साथ व्यापार करेंगे। तो ईरान को तो मन मांगी मुराद मिल गई। इस चक्कर में नुकसान भारत का हो गया, क्योंकि ईरान हमारे हाथ से फिसलता दिख रहा है। एनीवे, तो दोस्तों इसको और एनरिच करके 20% कर लो, अब इसमें से बम बन सकते हैं। और ये तो वो बम है जो इमीडिएटली फटने को तैयार बैठा हुआ है, 90% यूरेनियम। समझ में आ गया लॉजिक बेटा? और ये यूरेनियम एनरिचमेंट, बराक ओबामा की डील यहां तक की डील थी, ईरान को इसकी अनुमति थी। समझ में आया?
वो डील तोड़ दी डोनाल्ड ट्रंप ने, तो ईरान अब इस दिशा में आगे बढ़ गया है। ईरान धीरे धीरे इस दिशा में आगे बढ़ गया है। और इस स्टेज से इस स्टेज पे आना बहुत आसान होता है और इस स्टेज से इस स्टेज पे आना तो और आसान होता है। ये ईरान की कहानी है। मैंने सोचा लगे हाथों आपको ये जियो पॉलिटिकल कहानी भी बता दूं, क्योंकि इसमें बेवजह उनके झगड़े में भारत का भारी नुकसान हो गया। आपको बात समझ में आए? कोमल लांबा जी को टेंशन हो गया तो दो ना दो ही तुम ना हु ना वो था। मैं चाइनीज में समझा रहा था कि ईरान और उसके बीच की क्या, आप चेक कर लेना किसी मैंड्रिन वाले से, मुझे आती है, मैं आपको ऐसा झूठ बोलूंगा, वो भी ऐसे पावन पर्व पे, छी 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 लानत है। समझ में आया आपको ईरान के साथ क्या हुआ और भारत को क्या दिक्कत हो गई, क्या नुकसान हो गया भारत का, बेवजह नुकसान हो गया हमारा इसमें। मतलब अगर अमेरिका सिर्फ वो डील को कंटिन्यू कर लेता तो हमको फायदा हो जाता, अमेरिका ने डील ही तोड़ दी। उस डील को तोड़ने के चक्कर में उसने हमारा पूरा पूरा रिश्ता ही तोड़ के रख दिया, which is something very very bad. तो हमको फायदा नहीं हुआ। प्यारे दोस्तों, जैसा मैं देख रहा हूं अभी चार बजे क्लास नहीं है, नहीं है ना, तो मैं दस मिनट और पढ़ा लूं, कोई दिक्कत तो नहीं है? बोर तो नहीं हो जाओगे कि अरे यार Sandeep Sir इतनी टेक्नोलॉजी पढ़ाते और क्या करना टेक्नोलॉजी का, कौन सा हमको परमाणु बम बनाना है यार, बाबा जाने दो यार, राखी का त्योहार है, बढ़िया मिठाई खाएंगे, तले हुए समोसे रखे हैं, जाके सोएंगे पाँच छह घंटे आराम से। ये क्या थोरियम फोरियम लगा रखी है आपने, ये स्थिति तो नहीं है ना भैया आपकी? हाँ, तो हम दस मिनट और पढ़ाएंगे क्योंकि चार बजे की क्लास नहीं, तो मस्ती में आज का syllabus पूरा होगा। एक आध गाना सजेस्ट करो यार, गाना गाने का मूड हो गया, चश्मे वश्मे सही लगा के गाना गाएंगे आप, जल्दी बताओ। एक हमने बहना ने भाई की कलाई पे प्यार बांधा है सुना दिया, अब एक गाना और कोई राखी का हमको आप याद दिला दो। भैया मेरे राखी के बंधन को निभाना, भैया मेरे छोटी बहन को ना रुलाना, भैया मेरे। देखो भाइयों और बहनों, तुमको मैं अंदर की बात बता दूं, जो भाई बहन दिन में हर दो दो घंटे में लड़े नहीं ढूंसों से, लात घूसों से, वो सच्चे वाले भाई बहन तो हो नहीं सकते। और जो हर चौबीस घंटे की साइकिल में एक बार एक दूसरे के बिल्कुल खून के प्यासे नहीं हो जाएं, वो यार पक्के वाले भाई बहन नहीं, डाउटफुल है मामला। मानते हो ना सारे भाई सारी बहन, मानते हो ना हर दो घंटे में एक खतरनाक झगड़ा और हर पूरे चौबीस घंटे की साइकिल में मतलब बेहतरीन वाला झगड़ा। They are absolutely pure brothers and sister, मतलब बिल्कुल पक्के में भाई बहन है वो। अगर आपका पूरे समय प्यार बना हुआ है, भैया मामला गड़बड़ है यार, ऐसे भाई बहन दुनिया में होते नहीं है भाई साहब यार, पता नहीं आप मतलब एक्सट्रीम केस हो गुरु, तो पूछो ही मत, एक्सट्रीम केस हो आप। यूं ही गाते रहो, यस और नो, सारे भाई और सारे बहन जो है मान रहे हैं मेरी बात की नहीं? जल्दी से बोलो, जल्दी से बोलो, मैं आगे बढ़ूंगा ही नहीं। यूरेनियम इनरिचमेंट भूल जाओ यूरेनियम। हाँ प्रीति वर्मा बोल रही है हाँ सर सच है, ये प्रीति की अपने भाई के साथ बहुत लड़ाई होती है, बहुत कूटती अपने भाई को। वेरी बैड प्रीति, छोटा सा प्यारा सा भैया मुन्ना है तुम्हारा, उसको ऐसे कूटते हैं क्या? कितनी गलत बात है। कब कूटा था पिछली बार? बहुत कूटा था क्या?
कूटते रहो, कूटते रहो। हर्ष नामदेव बोल रहे हैं सत्यवचन, ये आज अपनी बहन से लड़के आया, बिल्कुल पक्की बात है। अंशिका शर्मा बोलती है सर मैं तो हैप्पी बर्थडे को भी लड़ती हूँ। तो भाई बहन तो हैप्पी बर्थडे को लड़ते ही हैं, तेरा केक मेरे केक से बड़ा आया, ये कैसे, इसका केक ऐसा आया, मेरा केक वैसा नहीं था, ये चेरी का मेरे इस पर तो नहीं थी, ये ऐसा ऐसा नहीं होता हमारे घर में तो हमेशा ही, ये तो पार्ट पार्शियलिटी चलती है हमारे। ये तो भाई बर्थडे पे अगर ये नहीं बोले भाई बहन एक दूसरे को तो मतलब कैसे भारत का संविधान फेल हो जाएगा उस दिन। समझ में आया कि नहीं? धवल बोलते मेरी बड़ी बहन है सर बहुत कूटती है मेरे को, जब तक छोटा डस्टबिन से ना आया हो। बिल्कुल सही बोल रहे हैं भैया आदित्य जी। सत्यवचन गुरुजी हर्ष नामदेव बोल रहे हैं सर बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही होता है सर, यस सर मेरे साथ भी ऐसा। निशांत आर्या, गीतू बोलती गोलगप्पे ही खाने नहीं देती है मेरे को, मतलब कोई हद है। हाँ मतलब आप देखिए गोलगप्पे नहीं खाने दे रही है, अरे राम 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 राम, बहुत खतरनाक बहन है भैया, ऐसी बहन किसी को ना मिले, गोलगप्पे खाने नहीं दे रही। सोचो देश का कितना जीडीपी में कम से कम पांच परसेंट का योगदान गोलगप्पे खाने वाले देते हैं। भैया मैं कहीं जाता हूँ बाजार में गोलगप्पे वाला खड़ा है, छह गोलगप्पे खाए बिना भैया हम तो आगे नहीं बढ़ते। अब तुम लोग तुम्हारा देखो, हम तो भैया पानी पूरी गोलगप्पे, मतलब हमको तो ऐसा शौक है भाई साहब की पूछो मत। नहीं नहीं सही में यार, मतलब वो हिंदुस्तानी क्या जो गोलगप्पे नहीं खाए भाई साहब यार, वो फ्रॉड आदमी है यार, सही बता रहे हैं आपको हम, बिल्कुल फ्रॉड आदमी है यार वो। फिर सत्कृत पाठक कहते मेरी बहन मुझे कभी कुछ करने ही नहीं देती है। सत्कृत तुम तो विरोध और बिल्कुल बगावत का झंडा बुलंद कर दो, हम तुम्हारे साथ हैं, सारे भाई तुम्हारे साथ हैं, बता रहे हैं हम भाई एसोसिएशन बनवा देंगे, हम तुम्हारे साथ लड़ने आ जाएंगे, हम सब चिंता मत करो। हाँ नहीं तो हर्ष बोलते मेरे मोमोज खा जाती है। अरे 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 बहुत दिक्कत है भाई, मतलब ये मैंने तो किस छत्ते में हाथ डाल दिया, सारे दुख कैसे निकल के बाहर आए लड़कों के आज तो, लड़कों के लड़कियों के सबके पर आज रक्षाबंधन है इसलिए लड़कों के ज्यादा दुख बाहर आ रहे हैं, क्या बात है। तो भैया फिलहाल तो बम फोड़ लें बम थोड़े से। तो my dear student, Rajkumar ji ने आज तय कर लिया कि आज तो मैं कंट्रोल सी कंट्रोल we में रक्षाबंधन रिकॉर्ड बनाऊंगा। सर ये ट्रंप अच्छा आदमी नहीं है। राजकुमार जी मान लिया ट्रंप अच्छा आदमी नहीं है मालिक, अब वो कंट्रोल सी कंट्रोल we करना बंद कर दो यार, वो यूट्यूब का चैट भी थक गया है, हैं? हाँ ट्रंप अच्छा आदमी नहीं है। How dare you say that about me that I'm not an अच्छा आदमी, I'm a very अच्छा आदमी। I'm going to take care of you. Let me win this election. I'm not going to allow you. No, sir. No, sir. Very bad, this Rajkumar fellow. Very bad. ये control C, control V करता रहता है. Very bad man. तो ये है भैया ईरान का मामला और किस प्रकार से यूरेनियम 235 का एनरिचमेंट होता है आपके सामने है, बराबर से देख लीजिए। इस प्रकार से इसका संवर्धन किया जाता है और ये बहुत बड़ी चुनौती हो जाती है दूसरों के लिए। समझ में आया आपको? तो अमेरिका ने इस डील को तोड़ के बड़ी गलती कर दी, क्योंकि उसने ईरान को एनरिचमेंट के सारे रास्ते ओपन करके दे दिए और ईरान अब जाके वेदांत आंजने पूछ रहे हैं सर मेंटी कब होगा? मेंटी तो जब होगा तब होगा। वेदांत जी आपको हमारा पैर छू के प्रणाम भैया, बहुत महान हो सर आप, बहुत महान वाले हो आप, पैर छू के प्रणाम भैया। तो ये है यूरेनियम 235 का एनरिचमेंट। अब ईरान जाके चाइना से हाथ मिला चुका है। चाइना ईरान की पूरी पूरी मदद करेगा परमाणु बम बनाने में। अगर आपको जरा सा भी डाउट है, डाउट मन से निकाल दो। Why will China not help Iran? China will definitely help Iran. Afghanistan, Iran, Central Asia, Pakistan, China, ये पूरी एक्सिस तैयार कर रहा है चाइना, क्योंकि उसको बेल्ट एंड रोड को भी फैलाना है सब तरफ। हो सकता है चाइना 2-3 साल बाद स्टम्बल हो जाए बुरी तरह से, शी जिनपिंग अगर हट जाए, हटा दिया जाए तो सब कुछ, लेकिन अभी तो वैसा नहीं दिख रहा है ना। तो थोड़ा सा वो जियोपॉलिटिकल एंगल बेटा थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। और यूरेनियम, प्लूटोनियम और थोरियम पावर्ड के बीच का एक फर्क भी होता है। ऐसा कहा जाता है कि कहीं ना कहीं यूरेनियम का पूरा का पूरा प्रोसेस कम फ्यूल एफिशिएंट है थोरियम के मुकाबले। ये एग्जाम के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है। थोरियम से चलने वाले रिएक्टरों को ईंधन कुशल माना जाता है जब तक वो कुछ एक सर्टन प्रोसेस को फॉलो करें। समझ में आ गया आपको? पूरी तरह से क्लियर है, कोई दिक्कत तो नहीं। अनअकैडमी प्लस हमसे पूछ रहा है क्या नाम है अनअकैडमी प्लस। अब कम से कम यहां तो ये नाम मत रखो यार, <laughs> अपना ओरिजिनल नाम रखो, अनअकैडमी फॉलोअर लिख लो कि सर भारत का कोई जेन्युइन एलाय है। भाई हर वो देश जो, देखिए, there are no permanent friends and interest, there are permanent friends और enemy, there are only permanent interest. Diplomacy में कोई भी स्थायी शत्रु स्थायी मित्र नहीं होता है, हमेशा स्थायी लाभ हानि की गणना होती रहती है। ऐसा हर देश जिसके आज के इंटरेस्ट भारत के साथ जुड़े वो आपका एलाय बन के रहेगा। आपको बात समझ में आई? और कई चीजें पर्दे के पीछे ऐसी होती हैं जो आपको और मुझे पता नहीं होता है। यस और नो? एक स्टेप आगे चलते हैं माय डियर स्टूडेंट। आज का हमारा आखिरी कॉन्सेप्ट है प्लास्टिक रोड। आपको जान के आश्चर्य होगा, भारत प्लास्टिक रोड बनाने में बहुत आगे निकल गया है और कई लोगों को इसके बारे में पता नहीं है। ये बहुत बड़ी विजय है हमारे यहाँ की। एक प्रोफेसर साहब से शुरुआत हुई थी, इसलिए प्रोफेसरों की इज्जत किया करो। तुम बता रहे हैं तुमको आज राखी के पावन पर्व पे बता रहे हैं तुमको हम। India produces 15,000 tons of plastic waste daily. 15,000 ton plastic का अपशिष्ट आता है, 9,000 टन का पुनर्चक्रण होता है, तो 6,000 टन तो भैया सड़कों पे फेंका हुआ है। आपको बात समझ में आई? भारत जो है, मुझे एक सेकंड के लिए आप क्षमा करेंगे प्लीज।
इस छोटे से ब्रेक के लिए मैं माफी चाहता हूं दोस्तों। तो भारत में 15,000 टन प्लास्टिक वेस्ट होता है, जिसमें से 9,000 का पुनर्चक्रण होता है। शेष कहाँ जाता है? सीधे सीधे लोग उसको जला ही देते हैं प्लास्टिक को, बहुत भयानक हालत है, लैंडफिल में डाल देते हैं। तो बेसिकली इस प्लास्टिक का हमें कुछ ना कुछ करना चाहिए, वो हमारे लिए अच्छा होगा। 2015 में भारत सरकार ने सभी सड़क बनाने वाली कंपनियों के लिए आवश्यक कर दिया कि आप प्लास्टिक वेस्ट को सड़क में यूज करें। ये एक ऐसी पॉलिसी जिसके बारे में बहुत कम लोगों को पता है। तो क्या आप मुझे बता सकते हैं आप में से कितनों को पता है कोई प्लास्टिक की बनी हुई सड़क के बारे में? क्या आपने कभी ऐसी किसी सड़क पर ड्राइव किया है? आपको मालूम था कि ये प्लास्टिक की सड़क है? अगर हाँ तो बताइए, क्योंकि भारत में ऐसी सैकड़ों किलोमीटर की सड़कें बन चुकी हैं। ये प्रपोजल कब आया? राजगोपाल वासुदेवन एक प्रोफेसर है मदुराई के थियागराज कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग के, उन्होंने सबसे पहले ये टेक्नोलॉजी बनाई। ये रहे डॉक्टर आर वासुदेवन, केमिस्ट्री के प्रोफेसर हैं और Thiagarajar college of engineering Madurai के डीन हैं, और इन्होंने पूरा पूरा प्लास्टिक कचरे से एक सड़क बनाने की जो पूरी प्रक्रिया है उसको डेवलप किया। इसके बारे में मैं प्लास्टिक के बारे में भी काफी सारी जानकारियां आपको आज दे दूंगा और आपको पीडीएफ भी शाम को मिल जाएगा, पढ़ लीजिएगा। Roads made from waste plastic are more durable. सबसे बड़ा फायदा इन सड़कों का यह होता है दोस्तों, ओके ऋतुपर्ण प्रधान बता रही हैं कि बैंगलोर में बना है, बहुत बढ़िया बात है, बहुत बढ़िया बात है। सचिन रोमिन कह रहे हैं yes sir I have heard about it. Tini Jha कह रही हैं कि यस सर। आकृति कह रहे हैं मुझे पता है। अभिषेक कहते हैं तमिलनाडु में है, बहुत बढ़िया। राजकुमार कह रहे हैं सर मैं आपको 3 साल से फॉलो कर रहा हूं। मैं प्लास्टिक की रोड नहीं हूं यार गुरु, सवाल अभी प्लास्टिक की रोड पे था। वैसे हाँ आप हमें फॉलो कर रहे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद। अगले 30 साल हमें फॉलो करना। माय डियर स्टूडेंट्स, ये प्रपोजल वासुदेवन साहब से शुरुआत से आया। सबसे बड़ा फायदा यह है कि एक्सट्रीम वेदर कंडीशन में इनका नुकसान नहीं होता है। हमारी दूसरी सड़कें, सड़कों में गड्ढे या गड्ढों में सड़कें ढूंढने में परेशानी होती है, प्लास्टिक की सड़कों में गड्ढे नहीं होते हैं। एक्सट्रीम वेदर को ये बहुत आसानी से टॉलरेट कर जाती हैं। भारत का पहला plastic road Jambulingam street Chennai, 15 साल पहले चेन्नई में जम्बूलिंगम स्ट्रीट ये भारत की पहली प्लास्टिक सड़क है और बहुत बहुत ड्यूरेबल है। 15 साल के इस एक्सपेरिमेंट को अब हम कह सकते हैं यह है भारत की पहली प्लास्टिक से बनी जम्बूलिंगम स्ट्रीट। और ये है वो सज्जन। ये कुछ बेसिक जानकारियां हैं, आपको पता रहेगा, याद रहेगा, अलग-अलग एग्जाम में आप रेफर कर सकते हैं, लिख सकते हैं, जीडीज में बोल सकते हैं, इस पर डायरेक्ट क्वेश्चंस भी हो सकते हैं। तो मेरी कोशिश होती है चित्रों के माध्यम से, कंटेंट के माध्यम से आपको नई-नई बातें बताता रहूं ताकि आप ये नई-नई चीजें सीख सकें। और I hope this is very very clear, yes और नो। अरुण कुमार बोल रहे हैं सर ये क्लास पहले हुआ है क्या? अरुण कुमार जी पहले हमारा एच का प्रोग्राम हुआ था 50 क्लासेस का, उसमें एक बार हमने syllabus पूरा किया। अब हम 2021 के लिए पढ़ा रहे हैं। अब भारत सरकार ने पूरा syllabus बदला ही नहीं, सरकार ने syllabus सेम ही रखा, तो एलिमेंट सेम ही आ जाते हैं। क्या करें, syllabus बदल जाएगा तो यार कंटेंट भी सारा बदल जाएगा। भगवान करे syllabus ना बदले यार, जीरो से मेहनत करवाओगे तुम हमसे। ये प्लास्टिक फेस रोड है, देख रहे हैं आप। तो इस प्रकार से ये तो पूरी पूरी क्रांति हो गई है।
और अनफॉर्चुनेटली यहाँ आप देख रहे हैं वर्किंग स्टैंडर्ड्स काफी पुअर हैं, किसी ने भी मास्क नहीं लगाया हुआ है और ये सारा प्लास्टिक का धुआँ निकल रहा है। It is deadly for these workers. लेकिन ये जमीनी हकीकत है भैया, हमारे मजदूर भाइयों के लिए, मजदूर बहनों के लिए सेफ्टी और सिक्योरिटी के इंतजामात जो होते हैं कॉन्ट्रैक्टर्स की तरफ से कई बार कमियाँ रहती हैं। सरकार को थोड़ा सा इसमें सख्ती लानी चाहिए। समझ में आया कि नहीं राजकुमार जी? या तो आप एक ट्रोल हैं जिसको भेजा गया है कि जाके ट्रोलिंग करो, अगर वैसा है तो यार बड़ी बुरी बात है, रक्षाबंधन के पावन पर्व पे ट्रोलिंग कर रहा है। और या तो आप जेन्युइन हैं, ट्रोल नहीं है, तो आपको एक एडवाइस देंगे, यार ये बार बार कंट्रोल सी कंट्रोल we करोगे, बाकी लोग बेचारे हैरान परेशान हो जाते हैं। गंदी आदत यार, दूसरों को तंग मत करो यार, हैं किसी दिन कोई तुम्हें तंग करेगा, हैं कैसा लगेगा। तो दोस्तों I hope यहाँ तक का सब कुछ क्लियर हो गया। नाउ माय डियर स्टूडेंट्स, एक स्टेप आगे चलते हैं। इसमें फ्लेक्सिबल मटेरियल टार में ऐड करना ये कोई नया तरीका नहीं है। नाइनटीन सेवेंटीज में ये यूरोप में बहुत पॉपुलर हुआ था। अमेरिका कहता है 35% ग्लोबल मार्केट आज मेरा है। Modified asphalts are made from virgin polymers and sometimes crumb rubber. They are very versatile. Illinois नाम का स्टेट है अमेरिका का, उसमें हाई ट्रैफिक ट्रक रोड इससे बनाए गए हैं। लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम उन लोगों को जो आई है वो है कॉस्ट की। उनको वेस्ट में कॉस्ट का बहुत बड़ा प्रॉब्लम आया। इसमें जो पॉलीमर सबसे ज्यादा यूज हुआ वो है स्टायरीन, ब्यूटाडीन, स्टायरीन। सड़क उसमें 30 से 50% तक महँगी हो जाती है, और अगर सड़क उसमें 30 से 50% महँगी हो जाती है तो फिर कोई इंसेंटिव नहीं रहता लोगों के लिए यूज करने का। प्लास्टिक टार रोड जो भारत में बने हैं ये एक फ्रूगल इन्वेंशन है, ये एक बहुत सस्ता इन्वेंशन है, इसलिए इतने पॉपुलर हो गए। भारत में बनने वाले हर एक किलोमीटर की प्लास्टिक सड़क में 1 मिलियन यानी 10 लाख प्लास्टिक बैग यूज हो जाते हैं, 1 टन का एसफॉल्ट बचता है और कीमत 8 से 10% कम, मतलब फायदा ही फायदा। मानसून धमाका, मानसून धमाका टाइप का। समझ में आया आपको? मानसून धमाका is an iconic, uh, meme basically. तो डॉक्टर वासुदेवन ने ट्रायल और एरर से ये काम किया, ऐसा नहीं कि बैठे बैठाए एक ही दिन में बन गया, और इस प्रोसेस को उन्होंने 2006 में पेटेंट करवा लिया। तो बहुत बहुत बधाई हो, ये भारत का एक आविष्कार है, प्लास्टिक रोड सफल रहा है। इस बारे में और जानकारी यहाँ हमने आपको दी है। World health organisation traffic fatalities की बात करता है, गड्ढेदार सड़कों से मौतें होती हैं, तो अगर प्लास्टिक की सड़कें गड्ढे हटा सकती हैं तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन सबसे बड़ी बात है सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट। मैं आपसे एक सिंपल सा यहाँ पे पोल लेना चाहता हूँ, जितने भी बच्चे मेरे साथ अभी जुड़े हुए हैं, आप में से कितने लोगों के शहरों में, कस्बों में, गांवों में लोकल म्यूनिसिपैलिटी डेली कचरा इकट्ठा करने घर आती है? हमारे यहाँ तो आती है, बराबर सुबह लोग कचरा इकट्ठा करने आ जाते हैं, और गीला कचरा अलग, सूखा कचरा अलग। गीला कचरा यानी ऑर्गेनिक वेस्ट, सूखा कचरा यानी प्लास्टिक और metallic waste. How many of you live in cities where गीला कचरा सूखा कचरा अलग म्यूनिसिपैलिटी रोज कलेक्ट करती है, जाके उसकी प्रोसेसिंग करती है, तभी तो प्लास्टिक अलग होगा ना, नहीं तो प्लास्टिक मिक्स हो गया तो खत्म हो जाता है, रिसाइकलिंग पॉसिबल ही नहीं, बहुत महँगी हो जाती है। जरा मुझे फटाफट अपने शहर का नाम और यस या नो में जवाब दे दो ऑनलाइन चैट में।
जहां ज्यादा गर्मी होगी वहां पर 50 डिग्री तक तो कोई दिक्कत नहीं होती है इसमें। आपके शहर का भी नाम जरा बता दीजिएगा कि कितनी जगह शहर का नाम और आपके यहाँ होता है या नहीं होता। शहर का नाम देना बहुत जरूरी है। अली सिद्दीकी कहते हैं दिल्ली में आती है, बहुत बहुत बढ़िया। स्टडी हब थ्री कहते हैं जम्मू कश्मीर में आती है, बहुत बहुत बढ़िया। नासिक में आती है, सतकृत पाठक कहते हैं, बहुत बहुत बधाई भैया। इंदौर में होता है। स्वच्छ भारत का इरादा, इंदौर में तो गाने बजाने के साथ होता है भैया, गाड़ी में गाना ही बजता रहता है। स्वच्छ भारत का इरादा कर लिया हमने, देश से अपने ये वादा, बड़े मधुर गीत बजते हैं। भारत में इंदौर ने काम बहुत कमाल का किया और हर साल एक नया गाना आ जाता है। अलग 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 आंसर आ रहे हैं, बहुत अच्छा लग रहा है देख के। फटाफट पूरे भारत का फर्स्ट हैंड ये आपको एक पोल दिख रहा है, जरा सब लोग देखो पोल को एक बार। तो चलिए बहुत ही बढ़िया पोल हो गया। तो प्यारे दोस्तों, प्लास्टिक्स के ऊपर कुछ जानकारी मैं आपको यहाँ पे दे रहा हूं। मोस्ट कॉमन प्लास्टिक जो यूज होते हैं, पॉलीइथाइलिन टेरेप्थैलेट, पीईटी या पीईटी कहते हैं इसको, और high and low density polythene, HDP LDP। सिर्फ इतना ये नाम थोड़े से ध्यान रख लेना। और प्राइमर ऑन प्लास्टिक्स, जिन लोगों को प्लास्टिक्स के बारे में डिटेल जानकारी चाहिए आपके सामने है। अस्सी हजार ग्रेड ऑफ प्लास्टिक होते हैं दुनिया में अभी तक इतने। और प्लास्टिक बेसिकली इथाइलिन मोनोमर की चेन बनती है, तो ये एस सी एच जो है उसको पॉलीमर कर दो, मोनो से पॉली। पांच नंबर पे आपको ये दिखेगा, एक हाइड्रोजन हटा दो और एक क्लोरीन से रिप्लेस कर दो, पॉलीविनाइल क्लोराइड हो जाता है, एच सी सी एल हो जाता है। अगर आप सारे हाइड्रोजन को फ्लोरीन से रिप्लेस कर दोगे, पॉली टेट्राफ्लोरोइथाइलिन पीटीएफई हो जाता है। नंबर के साथ साथ टैली कर लो बेटा। और कुछ पॉलीमर कार्बन बैकबोन ही यूज नहीं करते हैं, वो सिलिकॉन बैकबोन यूज करते हैं। ये प्लास्टिक्स पे कुछ जानकारी मैंने दे दी है। वैसे ये केमिस्ट्री के टीचर आपको पढ़ाएंगे, लेकिन मैंने सोचा लगे हाथों करा रहा हूं तो भैया बता ही देता हूं। तो ये है सारी बात, इसको देख लीजिए। माइक्रोप्लास्टिक्स का डिग्रेडेशन, फोटो डिग्रेडेशन होता है। अभी किसी ने सवाल पूछा था, वो सवाल एकदम सही है। अगर कंटिन्यूअसली हीट होगी तो माइक्रोप्लास्टिक्स उसमें से टूट के अलग हो सकते हैं। ये प्लास्टिक रोड्स के लिए इंप्लीमेंटेशन एक दिक्कत है। इसी के साथ आज की क्लास मेरी यहीं कंप्लीट होती है। Sunday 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 special classes होंगी, आओगे या नहीं कंफर्म कर दो। कल आपको मैं शेड्यूल दे दूंगा, तो मेरी स्पेशल क्लासेस में जरूर साथ में जुड़िएगा। इसी तरह पढ़ते रहेंगे। मेरा पीटी का ऐप इस लिंक से आप डाउनलोड कर लेना दोस्तों, और आपको वहां पे आज के नोटिफिकेशन में आज का पीडीएफ मिल जाएगा। कल तीन बजे आपसे फिर भेंट होगी Indigenous Technologies टू में। आज के लिए इतना ही, बहुत मजा आया। आप सबको फिर से बहुत बहुत बधाई। अच्छे से एंजॉय करें, पढ़ाई करें, जीवन में आगे बढ़ें और याद रखिए, पढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा इंडिया। नमस्ते, जय हिंद।